गुज़श्ता दिन रिवाइज़ किया, मेरा दिल रखने के लिए कह रहे हैं, बाकी रिवाइज़ किया, ठीक है।
Yes sir. No sir. एक बार रिवाइज
तो वन टू फाइव क्लियर है और नाइन इलेवन क्लियर है। वाह, दोनों पोर्शंस कितने मज़े के बने हुए हैं, एक का नाम वन टू फाइव, एक नाइन इलेवन। ठीक है जी। <clears throat> ट्वेल्व शुरू करते हैं। वाइंडिंग अप, कंपनी क्या है, कंपनियाँ कितनी किस्म की होती हैं वो हमने पढ़ लिया। कंपनी रजिस्टर कैसे होती है, उसके main registration documents, memorandum articles क्या होते हैं वो हमने पढ़ा। फिर देखा कि इसके शेयर्स वगैरह के क्या मामलात होते हैं, ये डिविडेंड किस तरह से देती है, ये अकाउंट्स कैसे मैनेज करती है। अब हमारा टारगेट है कि कंपनी ख़त्म किस तरह से होती है, वाइंडिंग अप कैसे कहते हैं। वाइंडिंग अप के जब कॉन्सेप्ट आता है तो उसमें एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट ये है कि एक कन्फ्यूजन ख़त्म करनी बड़ी ज़रूरी है। Winding up is not ending of company, winding up is the process जो कंपनी को एंड करता है। कंपनी ख़त्म होने को कहते हैं dissolution of company. Company dissolve हो गई तो डिसोल्यूशन एक आउटकम है वाइंडिंग अप का। वाइंडिंग अप एक पूरे प्रोसेस को कहते हैं जिसमें कुछ लोग अदालत गए या कुछ लोगों ने कहा कि वाइंडिंग अप शुरू हो, फिर एक प्रोसेस हुआ, फिर एसेट्स बेचे, सारा कुछ, तो ये कंप्लीट प्रोसेस वाइंडिंग अप कहलाता है। तो अगर एक कंपनी की वाइंडिंग अप शुरू हो गई है तो इसका ये मतलब नहीं कि कंपनी ख़त्म हो गई है, उसके लीगल केसेस ख़त्म हो गए हैं, उसके मामलात ख़त्म हो गए हैं। Company is a corporate entity, company चल रही है, कंपनी ज़िंदा एंटिटी है, कंपनी अपने सारे काम कर रही है और कंपनी को कोई ये नहीं कहेगा कि ये कंपनी ख़त्म हो चुकी है और ये अब अपने काम आ, नहीं कर रही। तो कंपनी के कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड है। कंपनी एक आखिरी दिन तक जब तक डिसॉल्व नहीं होती तब तक वो एक लीगल पर्सन है और लीगल पर्सन जो काम कर सकता है वो कर सकती है। डिसोल्यूशन का मतलब है कि कंपनी बंद हो जाए, वो एंड का प्रोसेस है। अब जब कंपनी वाइंड अप होती है तो फिर एक कॉन्सेप्ट आता है कि जो कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं या कंपनी के जो मेंबर्स हैं उनका एक नया नाम बन जाता है, वो कंट्रीब्यूटरी बन जाते हैं। कंट्रीब्यूटरी कौन लोग हैं? जब कंपनी वाइंड अप होगी तो वो लोग जिन्होंने कंपनी को वाइंडिंग अप में एडिशनल फंड्स देने होंगे वो कंट्रीब्यूटरी हैं। यानी जब वाइंडिंग अप होगी तो कंपनी की कुछ लाइबिलिटी होगी, वो कंपनी ने पे करनी है। तो कंपनी के मेंबर्स ने अगर कोई लाइबिलिटी ली हुई थी कि हाँ भाई अगर कंपनी बंद होती है तो हम ये लाइबिलिटी पे करेंगे, उन्हें कंट्रीब्यूटरी कहते हैं। हमारी किताब ने वर्ड कंट्रीब्यूटरी का जिक्र तो किया लेकिन कंट्रीब्यूटरी को एक्सप्लेन नहीं किया। तो एक ट्यूटर नोट डाला है कंपनी लॉ से ही आ, सेक्शन के मुताबिक contributory company limited by share में वो लोग हैं जिनके पास कुछ अनपेड अमाउंट है। याद है हमने कहा था अगर एक शेयर होल्डर की लाइबिलिटी नहीं होती जब तक कि उसका अनपेड कैपिटल ना हो, तो अगर किसी ने पूरे पैसे नहीं दिए वो कंपनी को वाइंडिंग अप में पैसे देगा। गारंटी लिमिटेड कंपनी में जितनी उसने अमाउंट गारंटी की है वो देगा। अनलिमिटेड कंपनी अगर होगी तो वो तो बताने की ज़रूरत नहीं, वो तो वैसे ही अनलिमिटेड है। लिमिटेड बाय गारंटी और शेयर कैपिटल दोनों होगा तो लाइबिलिटी में गारंटी अमाउंट भी आएगी और शेयर कैपिटल की अमाउंट भी आएगी। शेयर कैपिटल कौन सा वाला?
जो अनपेड होगा, जो पूरा पे नहीं किया होगा। तो अगर कहीं लिखा नजर आए कंट्रीब्यूटरी तो आप समझ जाइएगा कि वाइंडिंग अप के दिनों में मेंबर्स को कंट्रीब्यूटरी कहा जाता है, क्योंकि यही वो लोग हैं जिन्होंने by the end of company winding up contribute करना है। अगर कंपनी को कम पैसे पड़ रहे हुए वाइंडिंग अप के खर्चे वो करने के लिए या लाइबिलिटी सेटल करने के लिए, तो इन लोगों ने पैसे देने हैं। तो ये सबसे पहले एक इंट्रोडक्शन है कि वाइंडिंग अप एक प्रोसेस है। फिर एक स्टेप आगे चलते हैं। वाइंडिंग अप की तीन मशहूर किस्में हैं, winding up by court, voluntary winding up और winding up under supervision of court. तो नॉर्मली हम कहते हैं कि winding up by court martial law की तरह से है, वॉलंटरी वाइंडिंग अप जो है वो डेमोक्रेसी की तरह से है, और वाइंडिंग अप अंडर सुपरविजन उस तरह की हुकूमत है जो बड़े अरसे से चल रही है पाकिस्तान में, यानी कि हुकूमत डेमोक्रेटिक बट सुपरविजन जो है वो आ, इस तरह की कि ऐसा लगता है कि ये बस डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, जबकि वो बेचारी होती नहीं। तो वो वाइंडिंग अप जो टोटली कोर्ट शुरू करवाए, अपनी पावर से शुरू करवाए, अपने तरीके से शुरू करवाए, अपने रूल से करवाए, अपने भेजे हुए लिक्विडेटर के थ्रू शुरू करवाए। लिक्विडेटर वो जो वाइंडिंग अप करवाने के लिए बंदा आया वो वाइंडिंग अप बाय कोर्ट है। वॉलंटरी वाइंडिंग अप जो कंपनी वालों ने खुद ही बैठ के अपनी पसंद से, अपनी ही पसंद के लिक्विडेटर से खुद ही से आराम से वाइंडिंग अप शुरू कर ली, वो वॉलंटरी है। सुपरविजन में क्या होता है कि आप वॉलंटरी वाइंडिंग अप शुरू करते हैं और कुछ लोग घबरा के कहते हैं कि ये सही नहीं कर रहे वाइंड अप, अदालत आप आ जाओ, तो अदालत वाइंडिंग अप बाय कोर्ट की तरफ भी जा सकती है और सुपरविजन की तरफ भी। तो थोड़ा सा एंड के करीब जाएंगे। बाय कोर्ट के ऊपर हमारी किताब ने ज़्यादा डिस्कस किया, वॉलंटरी और अंडर सुपरविजन को तो बेचारे को एक एक पैराग्राफ दे के चलता किया। बाय कोर्ट की बात करते हैं। जब वाइंडिंग अप बाय कोर्ट की बात करते हैं तो इसमें एक चीज़ जो हमारी किताब में इस तरह से नहीं दी हुई, वो मैं एडिशनली एहतियातन बताता हूँ ट्यूटर नोट बना के। Sequence of events winding up में, वाइंडिंग अप में किस तरतीब से चीज़ें होती हैं। सबसे पहले एक पिटीशन आती है। इनमें से पांच स्टेप्स हमारे सिलेबस में, अगले तीन स्टेप्स हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन ये समझाना माइंड मैप बनाने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि वाइंडिंग अप किस तरह से चल रही होती है। सबसे पहले एक पिटीशन होती है अदालत में, एक दरख्वास्त। पिटीशन कहते हैं जब कोई अदालत में एक एप्लीकेशन देता है, कोई केस दर्ज कराता है, तो एक दरख्वास्त होगी अदालत में कि हाँ भाई इसको वाइंड अप कर दिया जाए। अदालत को अगर ज़रूरी लगेगा तो कुछ अरसे के लिए एक प्रोविजनल मैनेजर अपॉइंट करेंगे। क्यों होता है इसके ऊपर भी हम बात करेंगे आगे चल के। फिर उसके बाद अदालत वाइंडिंग अप का ऑर्डर जारी करती है और लिक्विडेटर को अपॉइंट कर देती है। लिक्विडेटर आके कंपनी वालों से स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स, कंपनी से सारे डाटा वगैरह कलेक्ट करता है, फिर वो अदालत को एक रिपोर्ट जमा कराता है। उसके बाद वाइंडिंग अप शुरू होती है, वाइंडिंग अप का प्रोसेस यानी कि वाइंडिंग अप की कार्रवाई शुरू होती है। वाइंडिंग अप तो जिस दिन पिटीशन जमा हुई थी उस दिन शुरू हो गई थी, लेकिन वो जो अब एसेट्स बेचने का, मीटिंग्स का, लीगल केसेस का, फड्डे, लड़ाई झगड़े, वो सारा प्रोसीजर है वाइंडिंग अप के। फिर एंड पे फंड्स डिस्ट्रीब्यूट होते हैं और जब सारे फंड्स डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं और जो एडिशनल प्लस माइनस था वो सेटल हो जाता है तो कंपनी हो जाती है डिसॉल्व। ये तीन स्टेप हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन ऊपर के पांच स्टेप्स हमारे सिलेबस में हैं। आई कैप की किताब ने दो यूनिट बनाए, एक जगह पे वाइंडिंग अप के बारे में कोर्ट का जिक्र किया और एक जगह लिक्विडेटर का जिक्र किया। तो मैं उसको एक सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स के साथ पढ़ा रहा हूँ ताकि आप उसको स्टेप बाय स्टेप जॉट कर सकें। पहला स्टेप, Petition for winding up. Winding up के लिए पेटिशन जो जमा कराई जाएगी, अगर कुछ लोगों को लगता है कि कंपनी गलत तरीके से चल रही है तो वाइंडिंग अप की पिटीशन जमा करा सकते हैं। एक चीज़ जहन में रहे कि व्हाट आर द रीजंस जिसके लिए लोग वाइंडिंग अप की तरफ जाएं वो अलग हैं, और हु आर द एप्लीकेंट्स जो वाइंडिंग अप के लिए अप्लाई करेंगे वो अलग लोग हैं। तो रीजंस अलग से याद करनी है और एप्लीकेंट्स अलग से याद करने हैं। एप्लीकेंट्स और रीज़न का आपस में ज़ाती कनेक्शन नहीं है, मुश्किल से एक आध ऐसी रीज़न है जो किसी एप्लीकेंट को एलोकेट हो सकती है। अदरवाइज़ ये है कि देयर आर सम सर्कमस्टांसेस जिसकी वजह से वाइंडिंग अप की नीड जनरेट होती है, और देयर आर सम एप्लीकेंट्स जिनमें से कोई भी जाके अदालत को उनमें से किसी भी इशू के ऊपर कह सकता है कि जी वाइंडिंग अप की जाए। तो वो क्या सर्कमस्टांसेस जो वाइंडिंग अप की तरफ लेके जाते हैं, लंबी सी लिस्ट है जो याद करनी पड़ती है। मैंने आपको एक टोटका बताया था, एसोसिएशन नॉट फॉर प्रॉफिट के लाइसेंस कैंसिल होने वाली शर्तें और ये वाली शर्तें काफ़ी मिलती जुलती हैं। अगर आपने वो याद की हुई हैं तो बस यहाँ की कुछ इजाफी चीज़ें ही याद रखनी होंगी। हम कहते हैं कंपनी अगर खुद से कहती है कि जी हमने वाइंडिंग अप बाय कोर्ट की तरफ जानी है स्पेशल रेजोल्यूशन पास करके, ये एक सिचुएशन हो सकती है। स्टैचुरी मीटिंग नहीं करवाई आपने, या स्टैचुरी रिपोर्ट जो वेरी फर्स्ट बड़ी ज़रूरी मीटिंग होती है वो नहीं करवाई, या वो रिपोर्ट जमा नहीं कराई, आपकी वाइंडिंग अप की रीज़न बन जाएगी। ये रीज़न बनते साथ ही कंपनी वाइंड अप नहीं हो जाएगी। दीज आर द रीज़न जिस पे कोई अप्लाई करेगा तो प्रोसेस शुरू होगा, पिटीशन देगा तो। दो कंसेक्टिव एजीएम नहीं कराई, दो लगातार अकाउंट्स जमा नहीं कराए रजिस्ट्रार को, नंबर ऑफ मेंबर मिनिमम से नीचे चले गए, कंपनी डेट्स पे नहीं कर पा रही। ये क्या चीज़ है, इसको भी अभी एक्सप्लेन करते हैं कि कंपनी डेट नहीं पे कर पा रही का क्या मतलब है। कंपनी लिस्टेड थी तो वो लिस्टेड नहीं रही, अदालत को लगता है कि जस्ट एंड इक्विटेबल है, कंपनी का कोई मेंबर नहीं रहा, कंपनी का सोल बिजनेस था लाइसेंस एक्टिविटी और वो लाइसेंस खत्म हो गया है, लाइसेंस सेक्शन 42 वाला जो है उसमें कोई गड़बड़ हो गई है अगर आप वो था, या कंपनी ने एक पूरा साल अपना बिजनेस सस्पेंड रखा है। काश कहानी यहीं ख़त्म हो जाती, कहानी आगे भी चल रही है। Company is conceived और brought for for carrying unlawful, और कंपनी फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज़ के लिए बनी थी, कंपनी कुछ ऐसा बिजनेस कर रही है जो लॉ ने मना किया था, कंपनी ऐसा काम कर रही है जो आ, लोगों के इंटरेस्ट के अगेंस्ट है, कंपनी वो लोग चला रहे हैं जो कि प्रॉपर ट्रू अकाउंट्स नहीं बना रहे, फ्रॉड मिसफीजेंस कर रहे हैं, कंपनी के लोग जो है वो मेमोरेंडम आर्टिकल्स के तहत काम करने पर तैयार नहीं है। फिर कंपनी ने कुछ इलीगल एक्टिविटी शुरू कर दी, वो कहते हैं अनलॉफुल फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी से क्या मुराद है, कंपनी अनऑथराइज्ड डिपॉजिट्स वगैरह रेस कर रही है, रेफरल मार्केटिंग कंपेन्स कर रही है, इधर से पैसे पकड़े उधर, उधर से पैसे पकड़े इधर, लोगों से कह रही है हमें पैसे दो, पैसे के अगेंस्ट हम आपको पैसे वापस करेंगे या कोई और चीज़ देंगे। पिरामिड स्कीम्स चला रही है, पिरामिड स्कीम जिसमें जो है वो एक बंदा दो को, दो चार को, चार आठ को, आठ सोलह को रेफर करते हैं और चलते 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 बढ़ता जाता है, जिसकी एक टिपिकल एग्जाम्पल है डबल शाह, कि भाई उसने कहा जी मैं आपको पैसे डबल कर दूंगा इतने दिनों के अंदर। फॉर एग्जांपल उसने कहा जी मैं इक्कीस दिन में पैसा डबल कर दूंगा, लोगों ने पैसा दिया और ये बात फैलना शुरू हो गई कि एक बंदा है जो कहता है मैं पैसे डबल कर दूंगा। तो शुरू में कुछ लोग रिस्क लेने के लिए तैयार थे, तो कुछ लोग आए, उन्होंने अपने पैसे जमा कराए, उसने वो पैसे अपने पास संभाल के रख लिए और जो इनिशियल बंदा आया था उसके पैसे डबल करके उसको इक्कीस दिन में दे दिए। यानी एक बंदा फॉर एग्जांपल डे ज़ीरो पे आया, उसने कहा जी मेरे हज़ार रुपये डबल करके दे दें। एक बंदा पाँच तारीख को आया, उसने कहा मेरे ये हज़ार रुपये डबल करके दे दें। एक बंदा दस तारीख को आया, उसने कहा मेरा ये हज़ार आप डबल करके दे दें। अब उसके पास दो हज़ार तो आ गए, बाकी लोगों का डबल करने का टाइम मजीद लेट है और जो पहले वाला है उसके इक्कीस दिन आने वाले हैं। तो पहले वाले के इक्कीस दिन पूरे हुए, उसको दो हज़ार दे दिया जो अगले दो बंदों से आया था। जब उसको दो हज़ार मिला, उसने जाके कहा भाई वो तो सच बोलता था, वो तो डबल करके देता है। वो पंद्रह और लोगों को ले आया, उन्होंने जो पैसे दिए तो ये जो दरमियान में आए थे इनको डबल करके दे दिए। फिर उनकी जब टाइम आया तब सौ लोग आ चुके थे, उन सौ लोगों के पैसे पकड़ के इनको डबल करके दे दिए, बीच में अपना वो रख लिया। तो चलते चलते हर आने वाले से पैसे लेके पीछे वालों की मेच्योरिटी पे उनको देते देते ये पिरामिड सा बनता चला जाता है कि एक बंदा टॉप पे है, फिर उसके नीचे दो, फिर चार, आठ, दस, बारह। तो इस तरह की पिरामिड्स, इस तरह की पॉन्जी स्कीम्स, इस तरह की दो नंबर स्कीम्स, बेमानियाँ, चालबाजियाँ, पैसे दो लॉटरी करवाएंगे, पैसे दो इतने पैसे वापस कर देंगे, या इस तरह से फैसलाबाद में काम शुरू हुआ था कि आप पच्चीस हज़ार जमा कराएं, उसके तीन महीने बाद या चालीस हज़ार ले लें या मोटरसाइकिल ले लें, और लोगों को दिया भी, क्योंकि वही बात है कि वो फिर अगले वाले लोगों से पैसे पकड़ पकड़ के फिर एक ऐसा इस तरह की स्कीम एक ऐसा टाइम आता है कि जब हज़ारों लोग या लाखों लोग इकट्ठे हो जाते हैं, फिर आप फ्रॉड करके भाग जाते हैं, तो वो असल कमाई होती है। तो इस तरह की कोई स्कीम इसमें अलग अलग नाम है, इन सबको पढ़ना हमारे सिलेबस में नहीं है, जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग बता रहा था। रेफरल मार्केटिंग जिसमें एक बंदा दूसरे को दूसरा तीसरे को रेफर करता है, मल्टी लेवल मार्केटिंग एक दूसरा तीसरा, पिरामिड, पॉन्जी स्कीम, फिर कोई और बिजनेस एक्टिविटी जो उन्होंने मना किया हुआ है, या इन रिटर्न ऑफ डिपॉजिट, जैसे मैंने कहा पच्चीस हज़ार जमा कराएं और कोई भी डिपॉजिट पैसा टोकन शोकन वगैरह, तो फ्यूचर डेट पे आपको या तो कोई एसेट वगैरह या कोई बेनिफिट मिलेगा या किसी किस्म का कोई और आपको प्रॉमिस। तो ये सारी तरह की स्कीम जो है ना, इनमें से कुछ भी चलाएं तो हम कहेंगे वो अनलॉफुल फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज़ है। वाइंडिंग अप में आपने तीन चीज़ों को लाजमी क्रैम करना है। नंबर वन, सर्कमस्टांसेस, वो कौन सी रीजंस हैं जिन पे वाइंड अप होती है। चैप्टर इतना बड़ा नहीं है, लेकिन इस अकेले की वेटेज पंद्रह से बीस, और आपने देखा कि पेपर में सोलह, सत्रह, सत्रह, अठारह टाइप के नंबर की यहाँ से सवाल आए हैं जब भी आई के आपने पूछा है। तो इस चैप्टर में क्रैमिंग काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। लॉजिकल सवाल बना भी देंगे तो कहीं ना कहीं ये क्रैमिंग हमें हेल्प कर रही होगी। हमने बीच में एक पढ़ा अनेबल टू पे डेट, कंपनी अगर डेट ना पे कर पाए। अभी अनेबल टू पे डेट का क्या मतलब है, इसमें हम एक बात करते हैं कि अगर एक क्रेडिटर है जो कि बहुत छोटा क्रेडिटर नहीं है, कई दफ़ा छोटे मोटे क्रेडिटर कंपनी से पैसे मांगते हैं, कंपनी उनको ज़रा टाल मटोल कर रही होती है। एक बंदा कम से कम लाख रुपए या उससे ऊपर का क्रेडिटर है, वो कंपनी को नोटिस सर्व करता है और कहता है मुझे पैसे दे दें, कंपनी नहीं दे पाती। वो अदालत में जाता है, अदालत में केस करता है, अदालत में जीत जाता है, अदालत का फैसला आ जाता है इस बंदे के ये पैसे दे दो। वो फैसला आने के बावजूद भी कंपनी पैसे नहीं दे पाती। तो या अदालत को कहीं से भी ये साबित हो जाता है कि ये कंपनी अब फारिग हो गई है, ये इसकी ये जो आने वाली लाइबिलिटीज़ हैं कंटिंजेंट या इस तरह से, और इस वक्त की जो है ये कंपनी अपने पैसे नहीं दे सकती। तो company unable to pay debt का मतलब है कि लाख रुपए या उससे ऊपर के वो जो क्रेडिटर है उसको बार बार इनकार कर रही हो और वो केस जीतने के बावजूद पैसे ना ले सके। ये ये तो हद हो गई ना कि अदालत ने कह दिया कि पैसे दे दो, केस जीत गया। तो इसका मतलब है कि कंपनी पे वाकई इतने बुरे हालात आ गए हैं कि कंपनी अपने लाइबिलिटीज़ पे नहीं कर पा रही। अब अगली चीज़, एप्लीकेंट्स कौन है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है। अलग अलग तरह के लोग हैं, उनकी अलग अलग तरह की रीज़न है। एक टेबल है जिसमें आपने याद रखना है कि एप्लीकेंट कौन है और किन रीजंस पे वाइंडिंग अप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेंट फॉर एग्जांपल नीचे से शुरू करते हैं, कंपनी कंपनी अप्लाई कर सकती है कि हाँ भाई वाइंडिंग अप, वो अगर कंपनी खुद अप्लाई कर रही है कि हमें वाइंडिंग अप कर, करवानी है, तो फिर कंपनी को अप्लाई करते हुए अपनी पूरी स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स, अपनी सारी वर्किंग और एक स्पेशल रेजोल्यूशन पास करनी होगी कि हाँ भाई हम वाइंड अप करने लगे हैं। तो कंपनी एसेट्स और लाइबिलिटीज़ और वो सारी चीज़ों की डिटेल जमा कराएगी। तो अगर कंपनी इज़ द एप्लीकेंट के हमें वाइंड अप करें तो फिर कंपनी उस एप्लीकेशन के साथ अपने कवाइफ खुद ही से जमा करा देगी। क्रेडिटर अगर अप्लाई करते हैं, मौजूदा क्रेडिटर या मुमकिना क्रेडिटर, फ्यूचर क्रेडिटर वगैरह, एक बात याद रहे, लॉ हर किस्म के लेंडर को क्रेडिटर बोलता है। अकाउंटिंग में तो आप क्रेडिटर उसे कहते हैं ना जो क्रेडिट पे माल उठाता है, और रिसीवेबल पेबल कहते हैं उन लोगों को जिनसे पैसे लेने देने होते हैं, तो और लेंडर और इस तरह के अलग अलग वर्ड्स लॉ क्रेडिटर बोल देता है सारे किस्म के जो लेंडर्स हैं उनको। तो क्रेडिटर जो है वो कहते हैं कि जी कंपनी को वाइंड अप करें, ये सही नहीं चल रही, हमारा पैसा डूब जाएगा। तो फिर क्रेडिटर को सिक्योरिटी जमा करानी होगी कि अगर वो कहते हैं कि इसकी वाइंडिंग अप ज़रूरी है, अगर वाकई साबित हो गया कि सच बोल रहे थे तो सिक्योरिटी वापस मिल जाएगी, और अगर खामखा उन्होंने टाइम पर बात किया अदालत का तो सिक्योरिटी जब्त हो जाएगी। फिर रजिस्ट्रार भी अप्लाई कर सकता है। रजिस्ट्रार तब अप्लाई कर सकता है जब एस से उसने इजाज़त ली हो, कोई ना कोई एक सिचुएशन आई हो, उसने एस को कहो देखें जी इस तरह का है, मैंने इन्वेस्टिगेट किया था, फलाना किया था, ये तो वाइंडिंग अप वाला सिचुएशन है। एस ने अगर ओके कर दिया हो तो ओके करने से पहले एक दफ़ा कंपनी को मौका दिया जाएगा उसकी बात सुन के, और फिर एस जो है वो वो रजिस्ट्रार अदालत में जा सकता है कि ये गड़बड़ हो रही है। और कौन जा सकता है? कंट्रीब्यूटरी जा सकते हैं। कंट्रीब्यूटरी सिर्फ एक शर्त पे जा सकते हैं। अगेन मैंने कहा था कोई भी किसी भी रीज़न पे जा सकते हैं, लेकिन कंट्रीब्यूटरी की शर्त डिफाइंड है। अगर कंपनी मिनिमम नंबर से नीचे चली गई, आपको याद होगा हम लोगों ने पढ़ा था कि अगर company minimum number of member से नीचे चली जाए, सेक्शन चौदह पंद्रह जब हम पढ़ रहे थे तो हमने कहा था कि वो 180 दिन से ऊपर अगर चलें तो हर मेंबर जो कि पार्टिसिपेंट था उस वक्त वो पर्सनली लायबल होगा। तो अगर कंट्रीब्यूटरी ये साबित कर दें कि पिछले डेढ़ साल में, पिछले अट्ठारह महीने में कोई से 180 दिन वो कंपनी के मेंबर रहे हैं और कंपनी जा रही है इस वक्त मिनिमम मेंबर से नीचे, तो ये दो शर्तों ने साबित करनी होंगी। अगर वो कहते हैं कंपनी मिनिमम से नीचे चली गई है और वो साबित करते हैं कि पिछले डेढ़ साल में कहीं ना कहीं टोटल मिला के 180 क्यूमुलेटिव ऐसे दिन हैं जब वो कंपनी के मेंबर रहे हैं, तो इन दो रीजंस की बेस पे वो आके कह सकते हैं जी हमें डर लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हम लोग फंस जाएँ, इस कंपनी को वाइंड अप किया जाए। तो ये दो रीज़न देके वो वाइंडिंग अप की तरफ जा सकते हैं। नंबर मेंबर टू एंड दो या तीन से नीचे एंड शेयर जिसकी वजह से वो कंट्रीब्यूटरी है, जो उसके नाम पे थे, किसी भी हवाले से वो 180 दिन उसके पास रहे हैं 18 महीने में, 18 महीने डेढ़ साल में कोई से 180 दिन, लगातार 180 दिन की कोई वो नहीं कैद। इन चार के अलावा और कौन कर सकता है? एस ई सी पी कर सकता है। एस ई सी पी या उसके ऑफिसर्स, अगर उनको साबित हो जाए कि फ्रॉड, बेमानी, गड़बड़, अनऑथराइज, वो फ्रॉड, मिसफीजेंस वगैरह हो रही है, opportunity of being heard provide करेंगे और उसके मुताबिक फैसला होगा। लेकिन अगर कंपनी का लाइसेंस था और वो कैंसिल हो गया, तो लाइसेंस कैंसिल होने से पहले एक दफ़ा पहले अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड मिली होगी, अब लाइसेंस कैंसिल हो गया, अब अपॉर्चुनिटी ये दिए बगैर उनको फारिग कर देंगे। अचानक से किताब को याद आया कि वो कह रहा है कि वाइंडिंग अप किस दिन शुरू होती है, उस दिन डीम टू कमेंस होती है जिस वक्त पिटीशन प्रेजेंट होती है। यानी हमने कहा कि वाइंडिंग अप एक प्रोसेस है, तो जिस दिन अदालत में पिटीशन आ गई प्रोसेस शुरू हो गया, तो उस दिन से वाइंडिंग अप शुरू हो जाएगी। ये पहला स्टेप था। अब क्या होता है, जब वाइंडिंग अप पे आप अप्लाई करते हैं तो आपको एक डर होता है। वो डर ये होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हम वाइंडिंग अप के लिए अप्लाई कर रहे हैं, अदालत फैसला देते देते सौ सवा सौ दिन लगा दे और बीच में लोग सारा पैसा समेट के बाहर ना निकल जाएं। भाई सबको पता लग जाएगा पब्लिकली वाइंडिंग अप शुरू हो गई है और वाइंडिंग अप कौन सा दो दिन में ऑर्डर आ जाना है। तो अगर सोचें तीन साढ़े तीन महीने दरमियान में मौजूद हैं तो लोग पता नहीं क्या क्या आतंक मचा सकते हैं। तो then law ने ये इजाज़त दी है कि वो तमाम लोग who were eligible कि वो वाइंडिंग अप की पिटीशन दे सकते थे, यही पांच लोग जिनका हमने अभी जिक्र किया है। अगर इन्हें डर महसूस हो रहा है तो ये कोर्ट से कहें कि जी आप वाइंडिंग अप का ऑर्डर आने तक एक बंदे को कायम मकाम वहाँ पे भेज दें। ये जिस बंदे को उन्होंने वहाँ भेजना उसका नाम है प्रोविजनल मैनेजर। जो प्रोविजनल मैनेजर वहाँ पे भेज दे तो yes there is a chance कि कोर्ट प्रोविजनल मैनेजर अपॉइंट कर सकती है वाइंडिंग अप ऑर्डर से पहले पहले, वाइंडिंग अप ऑर्डर आने तक, और ये उन्हीं लोगों के कहने पे कर सकती है जो कि वाइंडिंग अप के लिए अप्लाई कर सकते थे। जिस दिन वाइंडिंग अप का ऑर्डर आएगा उस दिन ये प्रोविजनल मैनेजर खत्म हो जाएगा और उसकी जगह लिक्विडेटर आ जाएगा। This can also happen कि उसी बंदे को अपग्रेड कर दें कि हाँ भाई तुम अच्छा काम कर रहे हो, तुम ही को हम लिक्विडेटर डिक्लेयर कर देते हैं। तो प्रोविजनल मैनेजर के पास वही पावर होंगी जो ऑफिशियल लिक्विडेटर की होती हैं। अभी ऑफिशियल लिक्विडेटर के बारे में हमने पढ़ना है और बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का से ही इन्होंने तज़किरा किया है। प्रोविजनल मैनेजर क्लियर है। फिर आती है लिक्विडेटर की अपॉइंटमेंट। लिक्विडेटर वाइंडिंग अप का ऑर्डर आएगा, वाइंडिंग अप का ऑर्डर आते साथ ही लिक्विडेटर अपॉइंट होगा। अब लिक्विडेटर अपॉइंट कैसे होगा? ये एक पैनल में से अपॉइंट होगा। एस ई सी पी ने एक पैनल मेंटेन किया हुआ है कुछ ऐसे लोगों का जो कि बहुत ज़्यादा तजर्बाकार हैं, जो कि इस तरह के कॉर्पोरेट मामलात वगैरह को देखते हैं, उस पैनल में से एक या एक से ज़्यादा लिक्विडेटर चूज़ किए जाएंगे। अगर एक से ज़्यादा है तो उन्हें बताया जाएगा कि तुम में से किस किस क्या क्या काम है। वो पैनल जो है, जब हम बात करते हैं कि पैनल क्या होगा, किस किस्म का होगा, तो पैनल में कम अज़ कम दस साल का तजर्बा रखने वाले लोग अकाउंटिंग, फाइनेंस और लॉ के होने चाहिए, या कुछ और लोग जो एस ई सी पी कम अज़ कम दस साल के तजर्बे के, यानी इन तीन के अलावा कोई और क्वालिफिकेशन एस ई सी पी बता देगा, तजर्बा कम अज़ कम दस साल का होना चाहिए। तो एक ऐसा पैनल मेंटेन होगा, आ, उसके ऊपर उसमें से लिक्विडेटर आएगा, उसी में से प्रोविजनल मैनेजर आएगा। अगर लिक्विडेटर की जगह खाली हो गई, फॉर एग्जांपल उसकी डेथ हो गई, किसी वजह से उसका कुछ और मसला हो गया, तो जो कैजुअल वैकेंसी फिल होगी वो भी उसी पैनल में से होगी। फिर ये लोग जो पैनल से अपॉइंट होंगे वो कुछ उस तरह का कोड ऑफ कंडक्ट और वो वाली रिक्वायरमेंट फॉलो करेंगे जो कि बता दिया गया, जो एस ई सी पी उनको गाइड कर रहा होगा किस तरह से। एस ई सी पी इस पैनल में से किसी भी बंदे को प्लस माइनस करना चाहे, अगर उसे लगे कि ये लोग सही नहीं है, इसमें ये गड़बड़ है, तो उस पैनल की मेंटेनेंस में वो आ, कुछ लोगों को उसमें से प्लस माइनस भी कर सकते हैं। देन हम ये कहते हैं कि जो लिक्विडेटर है वो एक से ज़्यादा अगर होंगे तो सारी पावर्स उनकी डिफाइन की जाएगी। अगर लिक्विडेटर्स के दरमियान कोई फड्डा है तो फिर अदालत जो है वो इनके बारे में वो करेगी। अदालत के जो चैम्बर्स हैं उसमें ये फैसला होगा कि अदालत फिर सबको सामने बैठा के कहेगी जी आपका ये मौक़िफ़, आपका ये मौक़िफ़ है, हमारा ख्याल ये है कि आप इस मामले को इस तरह से करें। एक लिक्विडेटर या प्रोविजनल मैनेजर एक वक्त में तीन से ज़्यादा कंपनियों को ये वाली सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर रहा होगा। अपॉइंटमेंट के वक्त उसने सात दिनों के अंदर अंदर बता देना है कंपनी को कि उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है। दूसरा अपॉइंटमेंट के वक्त उसने बता देना है कि कोई डिसेबिलिटी तो नहीं है, कोई मसला तो नहीं। अगर at the time of appointment उसे लगता है कि मैं बारह महीने में वाइंडिंग अप नहीं कर सकूंगा तो उसे चाहिए कि कंपनी को भी इनकार कर दे, क्योंकि अगर एक दफ़ा वाइंडिंग अप शुरू हो गई और ये बारह महीने में नहीं करा सका तो इसको तनख्वाह नहीं मिलेगी, और अगर मिली भी है कोई वापस ले ली जाएगी। इसकी रेमुनरेशन पे किताब ने ज़्यादा बात नहीं की। इसको रेमुनरेशन नॉर्मली एसेट्स की परसेंटेज मिलती है जो ये एसेट्स बिकवा रहा है। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो ये खामखा आएगा, तनख्वाह लेगा और जल्दी जल्दी से बस एसेट औने पौने बेच के चला जाएगा। तो उसको एसेट्स की अलग अलग एसेट की कैटेगरी की अलग अलग परसेंटेज रेमुनरेशन के तौर पे मिलती है। फिर उसको एक मंथली अलाउंस मिलता है हर महीने खर्चे के लिए। इसने जाना है इधर उधर मुख्तलिफ शहरों में फिरना है, कार्रवाई करनी है। बहुत मज़ा आता है अगर ये वाइंडिंग अप का वो भी बता देते हैं क्या उसमें हो क्या रहा होता है, क्या क्या पावर्स हैं, लोगों से कैसे मिलते हैं, किस तरह से। वो हमारे सिलेबस ने नहीं बताया क्योंकि चैप्टर का नाम है इंट्रोडक्शन टू वाइंडिंग अप। तो वाइंडिंग अप का जो इंट्रोडक्शन है उसमें इतना ही। लिक्विडेटर जो है वो कंक्लूजन ऑफ वाइंडिंग अप से पहले नहीं रिजाइन कर सकता अनलेस की कोई पर्सनल डिसेबिलिटी हो, और पर्सनल डिसेबिलिटी भी वो जो एस ई सी पी खुद आके चेक करे, पता लग गई, वो कहेगी जी वो मेरे पाँव पे गोली लग गई है, और जो है वो सोशल मीडिया पे चल रहा हो कोई नहीं गोली लगी, कोई कह रहा है गोली लगी है, कोई ज़ख्म दिखा रहा हो, कोई इस तरह से। तो ये जो पर्सनल डिसेबिलिटी है इसमें इस तरह से नहीं होगा कि इस तरह का कोई मजाक के है या नहीं है। एस ई सी पी को अगर कन्विंस्ड है कि यस पर्सनल डिसेबिलिटी है तो वो उसको इजाज़त दे देगा।
अगर लिक्विडेटर जा रहा है तो नया लिक्विडेटर पुराने वाले लिक्विडेटर को रिप्लेस करेगा और ये लिक्विडेटर अपना काम सही से करेगा। तो लिक्विडेटर इज़ द पर्सन जो कि सारे प्रोसेस को रन करेगा। फिर क्या होगा? स्टेटमेंट अफेयर्स बनवाएगा। अब लिक्विडेटर आ गया, आने के बाद वो कहेगा मैं आ गया हूँ, मैंने चार्ज संभाल लिया है, बताओ आपके पास क्या क्या पड़ा हुआ है। यानी कि कंपनी से अब वो इन्फॉर्मेशन लेगा। कंपनी के जो लोग हैं, कंपनी के जो डायरेक्टर्स हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव वगैरह हैं, मैनेजमेंट के लोग हैं, ऑफिसर्स हैं, एम्प्लॉयज़ हैं, चाहे आज के हैं चाहे कुछ अर्से पुराने हैं, उनसे जिनको साल से कम अरसा हुआ है छोड़े हुए, उनको भी वो कह सकता है कि जी मुझे ये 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 इन्फॉर्मेशन चाहिए। तो यूँ समझें कि स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स एक बहुत बड़े अकाउंट्स हैं। अकाउंट्स होते हैं ना जिसमें सिर्फ एसेट लाइबिलिटीज़ वगैरह होते हैं। एक बंदा आ रहा है, वो कंपनी का वाली वारिस बनने आ रहा है, आप उसे कह रही हैं हमारी कंपनी है, तुम संभालो और बेचो इसे और मामला क्लियर करो, तो वो आपसे कहेगा भाई मुझे फिर सारी डिटेल दो, इसके एसेट्स कितने हैं, लाइबिलिटीज़ कितनी हैं, इसके एसेट्स कहाँ कहाँ पड़े हुए हैं, कौन कौन सी लोकेशन पे ऑफिस हैं, कौन कौन वहाँ पे इंचार्ज है, मैनेजमेंट कौन कौन सी है, लोन्स कितने लिए हुए हैं, कितने सिक्योर्ड हैं, कितने अनसिक्योर्ड हैं, ये वाला मामला क्या है, वो वाला मामला क्या है, कंपनी की कौन कौन सी चीज़ें किस किस के पास पड़ी हुई हैं, कंपनी कौन कौन से लीगल केसेस जीत चुकी है, कौन से लीगल केसेस में कहाँ पे पड़ी हुई है, कंपनी के ओवरऑल सारे अफेयर्स इसे चाहिए। तो इसमें आ, इसमें होगा क्या, एसेट्स, लाइबिलिटीज़, कैश बैलेंसेस कहाँ पे पड़े हुए हैं, क्रेडिटर्स उनमें से सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड कितने हैं, डेट्स कितने ड्यू हैं कंपनी को, कंपनी के एसेट किसी और की पोजीशन में तो क्या, कौन कौन से बिजनेसेस हो रहे हैं, कौन से लीगल केसेस हैं और सच अदर पर्टिकुलर्स जो कि ये बता देंगे। ये बात समझ आई। अब सवाल ये है कि ये कब और किन लोगों से मांगी जाएगी। किन लोगों से मांगी जाएगी हमने बात की, जो director, chief executive, CFO, secretary वगैरह थे रेलेवेंट डेट पे। अब ये रेलेवेंट डेट से क्या मुराद है? रेलेवेंट डेट से मुराद ये है कि जिस दिन वाइंडिंग अप का ऑर्डर आया वो दिन, और हो सकता है एक प्रोविजनल मैनेजर पहले से अपॉइंट हो गया हो, अगर वो अपॉइंट हो गया तो वो वाला दिन, और वो नहीं अपॉइंट हुआ तो वाइंडिंग अप के ऑर्डर वाला दिन। आसान अल्फाज में ऑफिशियल लिक्विडेटर या प्रोविजनल मैनेजर में से जो भी अपॉइंट हुआ है और वो उसकी डेट ऑफ अपॉइंटमेंट से कहानी शुरू हो जाएगी। उस दिन जितने भी लोग कंपनी के ऑफिसर, डायरेक्टर वगैरह थे उनसे इंफॉर्मेशन ले सकता है। जो पिछले एक साल में वहाँ पे मौजूद थे उन लोगों से भी ये इंफॉर्मेशन ली जा सकती है। कंपनी की प्रमोशन में जो लोग शामिल थे उनसे भी इंफॉर्मेशन ली जा सकती है। ये इंफॉर्मेशन किस वक्त मांगी जाएगी? रेलेवेंट डेट के पंद्रह दिनों के अंदर जमा करानी होगी। रेलेवेंट डेट क्या थी भला?
Winding
Date of appointment of provisional manager, और अगर कोई अपॉइंटमेंट नहीं हुई है तो वाइंडिंग अप का ऑर्डर। तो ये रेलेवेंट डेट है, इसके पंद्रह दिनों के अंदर इंफॉर्मेशन मांगेंगे। ये पंद्रह दिन मजीद पैंतालीस दिन तक जा सकते हैं।
ये पंद्रह जमा पैंतालीस नहीं है, ये पंद्रह दिन में तीस दिन तक की एक्सटेंशन मिल सकती है। यानी अगर उसे लगता है कि टाइम लगेगा तो वो पंद्रह दिन की डेडलाइन को बढ़ा के कह देगा अच्छा जी पैंतालीस दिन में इन्फॉर्मेशन दो। तो पंद्रह या बढ़ा के पैंतालीस दिनों के अंदर अंदर वो इन्फॉर्मेशन मांगेगा। ये पंद्रह दिन शुरू होंगे रेलेवेंट डेट से, यानी कि प्रोविजनल मैनेजर या ऑफिशियल लिक्विडेटर की अपॉइंटमेंट से शुरू होंगे। फिर कहा जाएगा कि ये हमें इन्फॉर्मेशन चाहिए, डायरेक्टर्स, चीफ एग्जीक्यूटिव और ये लोग, और चाहे मौजूदा चाहे पिछले एक साल में, उनसे इन्फॉर्मेशन ले ली जाएगी। डन। अगेन इसमें को, आ, कोई भी शख्स जो है वो अगर क्रेडिटर या आ, कोई भी शख्स ये कह रहा है कि जी मैं क्रेडिटर हूँ या कंट्रीब्यूटरी हूँ और किस वो उसमें जो भी स्टेटमेंट्स वगैरह में किसी भी किस्म का उसे खर्चा देना पड़ा, फॉर एग्जांपल कोई क्रेडिटर को कोई डिटेल देनी पड़ी, कंट्रीब्यूटरी को कोई उस पर खर्चा हुआ स्टेटमेंट बनवाने पे, तो ये खर्चा उसको रीइंबर्स होगा। कोर्ट को रिपोर्ट दी जाएगी, ले ली आपसे सारी इन्फॉर्मेशन, अब कोर्ट को कोर्ट के पैटर्न पर इंफॉर्मेशन दी जाएगी, यानी कि कंपनी से सारी इन्फॉर्मेशन लेके उसको एक ख़ास फॉर्मेट में कन्वर्ट करके अदालत को रिपोर्ट दी जाएगी कि हाँ भाई ये मुझे एसेट्स मिले हैं, ये कैश बैलेंसेज हैं, ये नेगोशिएबल सिक्योरिटीज़ पड़ी हुई हैं, ये इतना कंपनी का कैपिटल है, इतने मौजूदा और इतनी कंटिंजेंट लाइबिलिटीज़ हैं जो ड्यू हो सकती हैं, इतने डेट्स कंपनी को मिलने हैं, इतने कंट्रीब्यूटरी से पैसे आने हैं, ये कंपनी के ट्रेडमार्क इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, ये कंपनी के कॉन्ट्रैक्ट जॉइंट वेंचर्स और ये चीज़ें हैं, ये होल्डिंग सब्सिडरी कंपनी है, ये लीगल केसेज हैं और ये वो इन्फॉर्मेशन है जो एज मे बी स्पेसिफाइड। तो एक कंप्रीहेंसिव सी रिपोर्ट बना के बताई जाएगी, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स कंपनी वालों से ली, उसके बाद एक ख़ास पैटर्न पे कोर्ट को बता दिया कि ये सब कुछ है, अब आप इजाज़त दें, आशीर्वाद दें, मैं काम शुरू करूं। तो कोर्ट देखेगी उस ये इस रिपोर्ट से ना आपका स्कोप तय होता है कि ये ये मैंने जब ज्वाइन किया मुझे ये मिला, अब यहाँ से मेरी कार्रवाई शुरू होगी। इस रिपोर्ट के साथ वो थोड़ी सी और चीज़ें भी बता सकता है, वो ये बता सकता है कि कंपनी जब बनी है, इसके साथ वो ये भी बता सकता है कि कंपनी जब बनी है तो कंपनी के बनते हुए जो है फॉर्मेशन से रिलेटेड कोई गड़बड़ तो नहीं हुई, कंपनी बेमानी की नीयत से तो नहीं बनाई गई थी। कई दफ़ा कुछ बोगस कंपनियां बनती हैं और कुछ ही महीनों बाद जो है उनकी वाइंडिंग अप वगैरह की बातें शुरू हो जाती हैं। तो लिक्विडेटर को अगर ठीक लगता है तो वो कंपनी की जो इनकॉर्पोरेशन से रिलेटेड भी अगर कोई बेमानी या नीयत की खराबी है वो उसको भी आइडेंटिफाई कर सकता है। उसके अलावा कुछ और रिपोर्ट्स भी बना सकता है कोर्ट, अगर उसे कोई कह दे कि ये वाली रिपोर्ट दो या इस तरह से करके। और उसके अलावा अगर उसे लगता है कि कंपनी के कुछ डिपार्टमेंट्स, कुछ डिवीजन चलते रहने चाहिए, उसने कहा जी साल का प्रोसेस है, मैं आया हूँ, कंपनी का फलाना फलाना यूनिट प्रॉफिटेबल है, वो दस महीने तक चलता रहने, मैं सबसे एंड पे उसको डिस्पोज ऑफ करूँगा, वहाँ से पैसे आ रहे हैं, वो आते रहेंगे। तो liquidator viability of company business के ऊपर भी रिपोर्ट बना सकता है कि कुछ बिजनेस या थोड़ा सा बिजनेस जो है वो उसको चलता रहने दें और उसको वो वाइबल लग रहा है और जब वाइंडिंग अप बिल्कुल एंड पे पहुंचेगी तो उसको बंद कर देंगे।
तो that is that was all about winding up by court. जहाँ मज़ेदार प्रोसेस शुरू होना था कि अब क्या होगा, कैसे बेचेगा, किस तरह से, वो हमारे सिलेबस से चला गया। तो आप जल्दी से जल्दी सीए फाइनल में आएँ तो इंशाअल्लाह ताला फिर आपको उससे आगे का प्रोसेस बताएंगे। और वैसे ही अगर आप जानना चाहें सीखने के लिए तो नेक्स्ट वीक सीए फाइनल का जो पूरा वीक है उसमें हम वाइंडिंग अप के ही सारे प्रोसेस को पढ़ रहे होंगे। एम ही अगर आप बहुत ज़्यादा मालूमात रख वो लेना चाहें, इस वक्त नहीं, ज़ाहिर है अभी आपका पेपर करीब है। कहने का मतलब है कि ये इससे आगे की कहानी और ज़्यादा मज़ेदार है। अच्छा तजस्सुस बढ़े, आप इस मोहब्बत में आप कहें मैं जल्दी से जल्दी कॉर्पोरेट लॉ में पहुंचूं, मैं जो है ना वहाँ जाके देखूं कि हुआ क्या। तो खैर, voluntary winding up, voluntary winding up क्या भला? अपनी खुशी से वाइंडिंग अप। क्यों होती है अपनी खुशी से वाइंडिंग अप? दो वजूहात हो सकती हैं। आपका कोई टाइम या पर्पज़ आपने तय किया था आर्टिकल्स में, वो टाइम या पर्पज़ पूरा हो गया। आपने कहा ये कंपनी दो साल के लिए बन रही है, दो साल पूरे हो गए। आपने कहा ये कंपनी फलाना बिल्डिंग कंप्लीट करने के लिए बनी है, बिल्डिंग कंप्लीट हो गई। आपका टाइम या पर्पज़ अगर पूरा हो जाए तो हम कहेंगे कि ये वाइंडिंग अप जो है वो ड्यू हो गई है। अब उस वक्त आप मीटिंग करें और एक सादा सिंपल सी रेजोल्यूशन पास कर दें, कंपनी की वाइंडिंग अप ड्यू हो जाएगी। अगर इन दो के अलावा कोई और रीज़न पे मेंबर्स मिल के कहते हैं नहीं यार छोड़ो वो तो मसला नहीं है, लेकिन बस बंद करते हैं, अब अपने अपने पैसे निकालते हैं, अलग अलग बिजनेस में लगाते हैं। ज़रूरी नहीं कि कंपनी पे बुरे हालात हों तो उसकी वाइंडिंग अप हो। कभी दफ़ा लोग अपने पैसे निकालने के लिए नए बिजनेस में जाने के लिए भी कर रहे होते हैं, तो वो कहेंगे चलो जी अब इस कंपनी को वाइंड अप कर देते हैं। इस केस में उन्हें स्पेशल रेजोल्यूशन पास करनी पड़ेगी। तो ये जहन में हमने रखना है कि कंपनी अगर जो है वो एक ख़ास पर्पज़ के लिए बनी थी, टाइम पीरियड एक्सपायर हो गया है या पर्पज़ एक्सपायर हो गया है, तो जनरल मीटिंग में आप एक सादा रेजोल्यूशन पास करके वॉलंटरी वाइंडिंग अप शुरू कर सकते हैं। और अगर कंपनी वॉलंटरी वाइंडिंग अप किसी और वजह से करना चाह रही है तो फिर आपको पास करनी होगी स्पेशल रेजोल्यूशन। तो जब हम रेजोल्यूशन बोलेंगे तो वो स्पेशल रेजोल्यूशन भी हो सकती है, ऑर्डिनरी भी। पहले से डिफाइंड था तो सादा रेजोल्यूशन, और अगर बाद में किसी वजह से हुआ तो special resolution. Done. Under supervision of court winding up शुरू हुई हुई है, लोग घबरा के अदालत के पास पहुंचते हैं, वॉलेंट्री वाइंडिंग अप शुरू हुई हुई है। ये चीज़ ध्यान में रखनी है। वाइंडिंग अप अंडर सुपरविजन सिर्फ और सिर्फ तब हो सकती है जब एक वाइंडिंग अप ऑलरेडी शुरू हुई हुई है और जिसका नाम है voluntary winding up. Voluntary winding up चल रही है और उनको लगता है कि ये सही नहीं चल रही, ये खुद ही खुद ही से जो कर रहे हैं वाइंड अप, क्योंकि वॉलेंट्री वाइंडिंग अप में अदालत तो था ही नहीं इन्वॉल्व। मेंबर ने इकट्ठे होकर स्पेशल रेजोल्यूशन पास की, खुद ही से किसी डायरेक्टर को कहा होगा इश्तियाक साहब कल से आप लिक्विडेटर हैं, उसने भी कहा होगा ठीक है। कोर्ट के अंदर वर्ड ऑफिशियल लिक्विडेटर आता है और सादा वाली वाइंडिंग अप में लिक्विडेटर आता है। तो जी आप लिक्विडेटर हैं, वो काम शुरू कर रहे हैं। अब उसमें कुछ मेंबर्स को, क्रेडिटर्स को, कुछ और लोगों को डर लगा कि जो वाइंडिंग अप जिस तरह से चल रही है ये तो खुद ही खुद ही से खा पी जाएंगे, पता भी नहीं लगेगा, तो वो घबरा के अदालत के पास जाते हैं।
अदालत से कहते हैं जी इसमें आप इन्वॉल्व हो। अब अदालत दो ऑप्शंस की तरफ जा सकती है, या तो उस वाइंडिंग अप को ख़त्म करके वाइंडिंग अप बाय कोर्ट कर दे, या वो सिचुएशन देखे, मेंबर्स क्रेडिटर्स के जज्बात देखे, सिचुएशन देखे और उस वॉलंटरी वाइंडिंग अप के ऊपर अपनी सुपरविजन बिठा दे, उस लिक्विडेटर को या तो रिप्लेस कर दे या उस लिक्विडेटर को अपनी पावर दे के देखे कि वो सही काम कर रहा है, एक आध बंदा उसके साथ ऐड कर दें और उसको कहें शाबाश तुम चलाओ और आज से ये winding up voluntary winding up नहीं है, अंडर सुपरविजन ऑफ कोर्ट है। तो यहाँ पे अगर एक कंपनी ने रेजोल्यूशन वॉलंटरी वाइंडिंग अप के लिए पास की है तो कोर्ट ये ऑर्डर दे सकती है कि it shall continue लेकिन under supervision of court. Court अपने मोशन पे भी ऐसा कर सकती है और उन लोगों के कहने पे भी ऐसा कर सकती है जो वाइंडिंग अप के एप्लीकेंट्स थे, वही पांच, उनमें से कोई कहे या कोर्ट को खुद लगे, वो एक वॉलंटरी वाइंडिंग अप को कन्वर्ट कर सकती है अंडर सुपरविजन ऑफ। जो continuous voluntary winding up under supervision of court है shall be deemed to be petition for winding up. अदालती कामों के लिए, बहुत सारे लीगल पर्पसेस के लिए जब हम कहते हैं ना जिस दिन पिटीशन दर्ज हुई थी उससे आगे क्या हुआ, तो ये जो पिटीशन है कि जी उस वॉलंटरी को उठा के अपनी सुपरविजन में ले आए, कानूनी एतबार से उसकी उतनी ही इक्वलेंस है जितनी वाइंडिंग अप बाय कोर्ट के ऑर्डर की इक्वलेंस है। अदर मोड्स पे कन्वर्जन की जो पिटीशन है, जब कंपनी वाइंड अप वॉलंटरी हो रही है subject to supervision of court, अब वॉलंटरी चल रही है या सुपरविजन है, वो स्टिल जा सकते हैं, कह सकते हैं जी हमें बाय कोर्ट की तरफ ले जाएं। कोर्ट जो है वो सारे उसमें सिचुएशन देखेगा, सेटिस्फैक्शन देखेगा, क्रेडिटर्स कंट्रीब्यूटरीज के मफादात देखेगा और देन ये डिसाइड करेगा कि ये वाली मीटिंग जो है वो उस, ये वाली वाइंडिंग अप उस मोड में कन्वर्ट होने की ज़रूरत है या नहीं। यानी this is total discretion of court is deciding कि वो बाय कोर्ट की तरफ जाए या अंडर सुपरविजन की तरफ जाए, किस मोड को किस मोड में कन्वर्ट करे। डन। तो that was all about winding up. बहुत मज़ेदार चैप्टर है, बस तकलीफ़ ये है कि इसमें कुछ रट्टे वाला एलिमेंट है। तीन चीज़ें रट्टा मारनी है, एक reasons, number two applicants along with उनके कौन सी शर्तें हैं।
applicant
आई के अपने एक अटेम्प्ट में एक सिनेरियो दिया, उसने कहा ये दो अलग अलग लोग हैं, ये अप्लाई करना चाह रहे हैं वाइंडिंग अप के लिए, बताओ क्या शराइत होंगी। तो आपने उन बंदों को समझना था कि वो उन पांच में से कौन से हैं और फिर उनकी आगे वो डब्बे की जो पॉइंट्स हैं वो बताने थे कि इस तरह से करके। तो दूसरी चीज़ ये हो गई। तीसरी चीज़ स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स के कंटेंट, जो कोर्ट को जाने वाली रिपोर्ट है ना उसके काफ़ी कंटेंट्स मिलते जुलते हैं, बस आप उसमें से तीन चार इजाफी जहन में रख लें, पेपर में वो इतना प्रॉब्लम नहीं करेगा। तो सर्कमस्टांसेस, एप्लीकेंट्स और ये स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स के कंटेंट्स।
ये कंटेंट तो
डन जी।
सर ये कंपनी के बाद सर ये कंपनी खुद किस तरह अप्लाई करेगी सर?
क्या चीज़ कंपनी को खुद क्या है?
कंपनी सर ये एप्लीकेंट में ना कंपनी लिखी हुई है ना कंपनी खुद किस तरह अप्लाई करेगी? सर वो बंदा है नहीं ना वो
नहीं, कंपनी खुद कैसे अप्लाई करेगी? कंपनी वो है ना एक, हाँ कंपनी एक लीगल पर्सन है, कंपनी के मेंबर्स पहले तो एक स्पेशल रेजोल्यूशन पास करेंगे, फिर उसके बाद कंपनी के डायरेक्टर अप्लाई कर देंगे।
उसके डायरेक्टर अप्लाई करेंगे।
क्या होगा, कंपनी में आपस में झगड़ा हुआ, उन्होंने कहा चलो भाई वॉलंटरी वाइंडिंग अप की तरफ जाएं। तो लोगों ने कहा नहीं भाई हमें इतना भरोसा होता तो हम, अ, झगड़ा ही क्यों करते, हमें भरोसा नहीं है, हम अदालत के पास जाएंगे। तो अगर कंपनी के मेंबर्स आपस में ये मिलके तय कर लें कि जी अब हमें वाइंड अप होना है और एक दूसरे पे भरोसा भी ना करें और स्पेशल रेजोल्यूशन पास करके ये तय कर लें कि हम वॉलंटरी वाइंडिंग अप की तरफ जाएंगे, तो ये वॉलंटरी वाइंडिंग अप फिर अदालत की तरफ चली जाएगी। मतलब वो, अ, ख़ुद भी कर सकते हैं और अगर वो कहें नहीं जी हमने आपस में भरोसा नहीं है तो वो अदालत की तरफ भी जा सकते हैं। तो ख़ुद से वाइंडिंग अप करनी हो तो भी स्पेशल रेजोल्यूशन चाहिए और अदालत के पास जाके कहना हो कि हमारी वाइंडिंग अप करें कंपनी वालों ने तो भी स्पेशल रेजोल्यूशन चाहिए। डन जी
Sir ये टाइम लिमिट बता दें स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स वाली इंफॉर्मेशन लेनी हो फोर्टी फाइव डेज तक।
जी बिल्कुल। देखें स्टेप वन इज़, uh, petition गई, उसके बाद अगर तो ज़रूरी समझा अदालत ने लोगों के कहने पे तो उसने प्रोविजनल मैनेजर अपॉइंट कर दिया। अगर अपॉइंट हो गया तो शुरू हो गई कार्रवाई, और नहीं अपॉइंट किया तो वाइंडिंग अप का ऑर्डर आने तक वेट करें। तो प्रोविजनल मैनेजर अपॉइंट हो जाए तो, और ना अपॉइंट हो तो लिक्विडेटर अपॉइंट हो तो, वो है रेलिवेंट डेट। उस रेलिवेंट डेट पे वो लोगों से कहेगा, वो रेलिवेंट डेट पे जो लोग मौजूद हैं उनसे कहेगा मुझे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स दो। उनको वो टाइम देगा पंद्रह दिन का, उस दिन से जिस दिन वो आया है पंद्रह दिन का टाइम देगा। अगर फॉर सम रीज़न उसमें डिले लग रहा होगा तो वो पंद्रह दिन को एक्सटेंड कर सकता है। पंद्रह दिन खींच के मैक्सिमम कहाँ तक ले जा सकता है? पैंतालीस। इसका मतलब है ज़्यादा से ज़्यादा तीस इजाफी दिन दे देगा उन्हें। इस दौरान वो उसको स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स दे देंगे। फिर स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मिल गया तो उसके बाद एज सून एज प्रैक्टिकेबल आपने अदालत को रिपोर्ट दे देनी है। लेकिन अदालत को रिपोर्ट देने की जो मैक्सिमम डेडलाइन है वो है sixty days starting from relevant date.
relevant
तो रेलेवेंट डेट से या तो आपको पंद्रह दिनों में मिल जाएगी स्टेटमेंट या बीस पच्चीस दिनों में, ज़्यादा से ज़्यादा कितनी लेट होगी? पैंतालीस दिन। स्टिल आपके पास पंद्रह दिन है। और अगर आपको फर्ज करें पांचवें दिन मिल गई तो छठे दिन जमा करा दें। उन्होंने कहा as soon as practicable but not later than, जितनी जल्दी हो सके कर लो, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा देर भी की तो रेलेवेंट डेट से साठ दिन, उससे आगे नहीं जाना। Done, clear? Prospectus and commencement of business, आज का हमारा दूसरा खूबसूरत सा मज़ेदार सा टारगेट। अगेन वही जो हमारा पहले एक फोकस होता है कि थोड़ा सा समझते हैं। ये एक काफ़ी लॉजिकल चैप्टर है और इसकी कहानी अगर समझ आई हुई हो तो बस फिर आप स्ट्रेट फॉरवर्ड इसको पढ़ते चले जाते हैं। प्रोस्पेक्टस क्या है और क्यों है? प्रोस्पेक्टस एक डॉक्यूमेंट है जिसके थ्रू लोगों को बुलाया जा रहा है कि आओ हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करो। क्यों बुला रहे हैं आप लोगों को? क्यों लोगों से पैसे मांग रहे हैं? और पैसे ही मांगने हैं तो लोन क्यों नहीं?
लोन पे इंटरेस्ट लाजमी देना पड़ेगा, लोन पूरा का पूरा वापस भी करना पड़ेगा, लोन देने वाला सिक्योरिटियाँ भी बड़ी हैवी मांगेगा, और अगर आप एम एफ ए पढ़ रहे हैं तो गियरिंग अच्छी बात नहीं होती बहुत ज़्यादा, एक ख़ास लेवल से ज़्यादा नहीं पढ़ रहे तो परेशानी की बात नहीं है, बहुत ज़्यादा डेट अच्छा नहीं होता। तो लोन में फ़ायदा बस ये है कि आप लोन लें, अगर आपको एक प्रोजेक्ट नज़र आ रहा है कि यार ये कंफर्म चलने वाला प्रोजेक्ट है, लोन लें, प्रोजेक्ट चलाएं, प्रोजेक्ट से जो कैश फ्लोज आएँ लोन वापस कर दें, प्रोजेक्ट आपका। शेयर्स इशू करने का एक नुकसान ये है कि आपके हिस्सेदार आ जाते हैं, तो कंपनियां नहीं चाहती कि वो हिस्सेदार बनाएं। सात आठ दस लोगों ने कंपनी शुरू की, वो चाहते हैं एंड तक हम रहें। जब कंपनी शुरू होती है तो कंपनी पैसों से चलती है, स्पॉन्सर से, सब्सक्राइबर्स वगैरह के। चलते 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 थोड़ा सा आगे जाके एक ऐसी स्टेज आती है कि कंपनी को कुछ पैसों की ज़रूरत पड़ती है। फॉर एग्जांपल उन्हें एक करोड़ की ज़रूरत पड़ती है, तो उनका अपने यार दोस्त को ही कहता है कि यार तुम लोगों को एक करोड़ चाहिए, मेरे से करोड़ लो, मुझे भी हिस्सेदार बना लो। उसे करोड़ लेंगे, फॉर एग्जांपल दस परसेंट उसको हिस्से दे दिए, बाकी उन्हें अपने शेयर आगे पीछे एडजस्ट कर लिए। तो ये कहलाती है pre I P O placement, initial public offer से पहले पहले की प्लेसमेंट, कि आपने प्राइवेट प्लेसमेंट कर दी। एक ऐसा टाइम आता है कि आपको एक प्रोजेक्ट नज़र आता है कि ये प्रोजेक्ट ना पंद्रह करोड़ का है, ये अगर हमने शुरू कर लिया ना तो बस हम तीन साल में हम सौ करोड़ की कंपनी हो जाएंगे। इस लेवल का आपको प्रोजेक्ट नज़र आता है, एक बड़ी इन्वेस्टमेंट नज़र आती है। अपने मेंबर से पूछते हैं हाँ भाई किसी के पास पैसे हैं, वो कहते हैं ना भाई ये तो बहुत ऊंची गेम हो गई। तो अगर आपके अपने लोग, आपके यार दोस्त, उनके पास पैसा नहीं है, then you decide कि you have to go public. फिर आप क्या करते हैं, पूरे पाकिस्तान को इनवाइट करते हैं, आप एक अखबार में इश्तिहार देते हैं और आप कहते हैं कि आओ हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करो। एक प्रोस्पेक्टस बनाते हैं जिसमें अपनी कंपनी के बारे में बताते हैं, अपने बिजनेस के बारे में बताते हैं, लोगों को बताते हैं हमें कितना पैसा चाहिए, क्यों चाहिए, कौन-कौन से बैंक्स हमारे साथ हैं, कौन-कौन से हमारे अंडरराइटर्स हैं जो इस प्रोसेस में हमें सपोर्ट कर रहे होंगे, हमें पैसा चाहिए। लोग फिर एक ख़ास टाइम मतलब पब्लिकेशन हुई, उसमें आप डिफाइन करते हैं कि हमारे सब्सक्रिप्शन डेज हैं। हम जो है ना, आज आपने अनाउंस किया तो फॉर एग्जांपल आपने कह दिया है कि जी हम लोग जो है वो तकरीबन पंद्रह दिन बाद से लेके बीसवें दिन तक आप लोगों से पैसे कलेक्ट कर रहे होंगे। कुछ दिन डिफाइन कर देंगे दरमियान में। पैसे कैसे कलेक्ट कर रहे होंगे? किसी बैंकर से राब्ता करते हैं, कई दफ़ा एक, कई दफ़ा एक से ज़्यादा बैंक होते हैं। आप उनके पास जो है वो अपना प्रोस्पेक्टस रखवाते हैं, ये डॉक्यूमेंट रखवाते हैं और वहाँ अपना फॉर्म रखवा देते हैं। लोग आते हैं उस एक दो तीन दिन जो आपने दिए हुए होते हैं, उस बैंक के पास पहुंचते हैं, एप्लीकेशन भरते हैं, कहते हैं मैंने दस हज़ार के शेयर खरीदने हैं, दस हज़ार रुपये जमा करा देते हैं बैंक को, एडवांस में जमा हो जाता है। तो वो जो सब्सक्रिप्शन डेज है उसमें लोगों की तरफ से पूरे पाकिस्तान से एप्लीकेशंस आती हैं पैसों समेत। इसको हम रेजोनेट कर सकते हैं हज की एप्लीकेशंस के साथ। गवर्नमेंट कहती है जी हज के जिसने जाना है वो करे, हमारे पास इतना कोटा है, जो सक्सेसफुल हुए वो जाएंगे, जो अनसक्सेसफुल हुए वो नहीं जाएंगे। तो लोग पहले पैसा जमा कराते हैं, अपनी एप्लीकेशन देते हैं, वो पैसा गवर्नमेंट के पास पहुंचता है, कुछ अरसे उनके पास रहता है, वो कुरानदाजी करते हैं, जिनका नाम निकलता है उनको हज पे लेके जाते हैं और जिनका नाम नहीं निकलता उनसे कहते हैं जी सॉरी, बहुत माज़रत ख्वाह हैं, आपके पैसे हम आपको आपके अकाउंट में वापस भेज रहे हैं।
इस दौरान उस पैसे से गवर्नमेंट अच्छा खासा इंटरेस्ट कमा लेती है। हज के नाम पे आए हुए पैसे से इंटरेस्ट कमा लेना बड़ा मज़े का काम है ना भाई, हज पे जाने के तो शौकीन बहुत सारे हैं, कोटा थोड़ा सा है, तो इतने सारे लोगों के इतने सारे पैसे कुछ अरसे के लिए, यूँ समझें छोटा सा एक उनको वो क्रेडिट कार्ड मिला हुआ है, तो वो को दो तीन तीन चार महीने और कई दफ़ा नीयत ख़राब हो तो छः सात महीने तक अपने पास रख के फिर वापस करते हैं। तो खैर प्रोस्पेक्टस में क्या होगा, जल्दी से वापस करना होगा। लोगों का पैसा लिया, पंद्रह करोड़ आपने कहा था, आपको एप्लीकेशन आ गई अठारह करोड़, अठारह करोड़ की। आप कुरानदाजी करेंगे, बैलेटिंग करेंगे, एक बैलेटर होता है उसके पास भी प्रोस्पेक्टस रखवाया हुआ होता है आपने, वो कुरानदाजी करके कहता है ये खुशनसीब हैं और ये बदनसीब हैं। जो बदनसीब है उनका पैसा उनको एज अर्ली एज पॉसिबल वापस करना है। लॉ ने दस दिन का टाइम बताया, हमारे सिलेबस में नहीं है, उनको उनका पैसा वापस कर देना है। और जो खुशनसीब हैं उनको शेयर सर्टिफिकेट इशू कर देना है। अगर अंडर सब्सक्रिप्शन हो जाए, आपने पंद्रह करोड़ मांगे, अब आपने साढ़े तेरह करोड़ के लिए एप्लीकेशंस दी, तो आपने पहले से ही ना किसी अंडर राइटर से बात की होती है, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से बात की हुई होती है कि अगर अंडर सब्सक्राइब हो गया, हमें जितना, भाई आपका प्रोजेक्ट शुरू ही पंद्रह करोड़ से होना है, आप उस वक्त साढ़े तेरह करोड़ के बाद भी फिर लोन लेते फिर रहे हो डेढ़ करोड़ का, तो फ़ायदा ही कोई नहीं। तो आप किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से बात करते हैं, वो कहता है ठीक है जी मैं रिस्क लेने को तैयार हूँ, अगर आपकी अंडर सब्सक्रिप्शन हुई तो जितना गैप है उसके शेयर्स मैं ख़रीद लूँगा, और अगर अंडर सब्सक्रिप्शन नहीं भी हुई तो चूंकि उसने गारंटी दी थी हमें, वो उसके चार्जेस ले लेगा। तो बैंक का एक बड़ा अच्छा बिजनेस है कि सौ कंपनियों को एक गारंटी दे दी, उनमें से दो तीन का मसला बनेगा, बाकी सबका नहीं बनेगा मसला, तो वो उसकी कमीशन लेगा। और अगर शेयर ख़रीदने पड़ गए तो एक तो कमीशन लेगा अंडर राइटिंग का, दूसरा कमीशन लेगा कि मैंने बल्क में शेयर्स लिए। तो बैंक्स इसलिए ये वाली डील कर लेते हैं, उसमें कभी कभी उन्हें नुकसान होता है, ज़्यादातर उन्हें फ़ायदा ही होता है। तो ये एक पूरा सारा का सारा प्रोसेस होता है। अब इस दौरान प्रोस्पेक्टस में आपने क्या लिखना है, उसमें क्या बातें करनी है, प्रोस्पेक्टस में जो है वो आप झूठ नहीं बोलेंगे, झूठ बोलेगा उसको सज़ा होगी, उसको गवर्नमेंट भी सज़ा देगी और जिस बंदे से झूठ बोला है, जिसको धोखा हुआ है वो भी उसे सज़ा देगा। प्रोस्पेक्टस में आप बताएंगे कंपनी क्या है, कंपनी के बिजनेस कैसे चल रहे हैं, कंपनी के प्रॉफिट्स कैसे चल रहे हैं। तो बहुत सारी जगह आपको बहुत सारे एक्सपर्ट्स की स्टेटमेंट डालनी पड़ेगी, तो वो एक्सपर्ट्स भी आएंगे, एक्सपर्ट स्टेटमेंट देंगे, अपनी रिपोर्टें देंगे, अपनी कॉन्सेंट देंगे, हम उसके बारे में भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो इसमें आपने जो जो बातें बतानी है प्रोस्पेक्टस में वो डिफाइंड है, लॉ ने डिफाइन किया हुआ है कि प्रोस्पेक्टस में आपने ये ये सारी बातें करनी है। वो हमारे सिलेबस में नहीं है। पब्लिक ऑफरिंग रेगुलेशन का स्केड्यूल वन है, हमारे सिलेबस में नहीं है, उसमें वो प्रोस्पेक्टस के कंटेंट। हमारे सिलेबस में सिर्फ एक जुमला है कि अक्सर अथॉरिटीज़ कंपनी से कहती हैं कि जो आपके रिस्क है ना कंपनी के बिजनेस में, वो अपने प्रोस्पेक्टस में लिख दें। सारी बात क्लियर। कभी कभी एक बड़ा मज़ेदार सिनेरियो होता है, कंपनी को एक से ज़्यादा दफ़ा पैसे चाहिए होते हैं। एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें आज ज़मीन खरीदनी है, साल बाद वो सारा आप प्रोसेस कंप्लीट करके कमर्शलाइजेशन वो सारा कुछ कर कर के साल बाद उस पर बिल्डिंग बनानी है। तो फॉर एग्जांपल आज आपको आठ करोड़ चाहिए और साल बाद सात करोड़ चाहिए, तो बजाय इसके कि आप आज पंद्रह करोड़ लेके बैठ जाएं और लोग कहें कि हमसे इतनी जल्दी इतना पैसा क्यों ले लिया, आप दो शिफ्टों में प्रोस्पेक्टस भी दे सकते हैं, दो से ज़्यादा भी हो सकती हैं। ऐसे में जो पहला प्रोस्पेक्टस आया है जिसमें लोगों को आप कह रहे हैं कि आओ इन्वेस्ट करो, वो शेल्फ प्रोस्पेक्टस है जिसमें आप बता रहे हैं कि हमारा एक प्रोस्पेक्टस बाद में भी आएगा। तो जो पहला वाला है जो एक से ज़्यादा दफ़ा लोगों को बुला रहा है वो शेल्फ प्रोस्पेक्टस है, और जो बाद वाला आएगा वो सप्लीमेंट टू प्रोस्पेक्टस होगा। एक से ज़्यादा सप्लीमेंट भी हो सकते हैं। शेल्फ में आप बताएंगे कि कितने सप्लीमेंट आएंगे और फिर सारे सप्लीमेंट उतने अरसे में आने चाहिए। अच्छा, साल बाद जो सप्लीमेंट आएगा उसमें अपडेटेड इन्फॉर्मेशन होगी, उसमें साल बाद के एसेट्स की डिटेल होगी, साल बाद के प्रॉफिट्स की डिटेल होगी। तो लोगों को आप हमेशा अप टू डेट इन्फॉर्मेशन दे रहे होंगे। डन। फिर एक कीमती बात जहन में रखने वाली ये है कि प्रोस्पेक्टस जो है उसका मकसद लोगों को बुला के उनसे पैसे मांगना है। तो पैसे तो बैंक भी मांगते हैं। लोगों को कहते हैं ना आज पैसे दो हम आपको इतना रिटर्न देंगे, तेरह परसेंट, पंद्रह परसेंट, ग्यारह परसेंट रिटर्न देंगे। तो ये, ये जहन में रखना है कि prospectus is not that document जो बैंक्स यूज़ करते हैं, not that document जो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज और इस तरह की कंपनियां यूज़ करती हैं। उनके certificate of investment, certificate of deposits, deposits, इस तरह की चीज़ें होती हैं, वो अपनी अलग इश्तिहारबाजी करती हैं। प्रॉस्पेक्टस is not that इश्तिहार। प्रॉस्पेक्टस वो इश्तिहार नहीं है जो लोगों से डिपॉजिट लेके उनको पैसे रिटर्न करता हो। प्रॉस्पेक्टस एक ऐसा इश्तिहार है जो लोगों से कह रहा है आओ इन्वेस्ट करो। तो ऑब्वियसली भी इसको अप्रूव भी करवाना पड़ेगा एस ई सी पी से। पब्लिकली आप वो कर रहे हैं तो एस ई सी पी से आपकी इसकी अप्रूवल भी लेंगे। अप्रूवल से बगैर आप कर नहीं सकते। अप्रूवल के बाद साठ दिनों के अंदर अंदर प्रोस्पेक्टस आपको इशू करना होता है। तो जब आप अप्रूवल ले रहे होंगे तो कुछ कंपनियों की हम एक लिस्ट देखेंगे जिनको अप्रूवल लेने की ज़रूरत नहीं है। तो क्या ये सारी बात समझ आ रही है? एक एक करके अब देखते हैं प्रोसेस अगर समझ आए। अच्छा, एक अहम सवाल, प्रोस्पेक्टस जो है वो कब इशू किया जाएगा, कौन से साल?
कभी भी हर
कभी भी किया जा सकता है। और this can also happen कि कंपनी ज़िंदगी में कभी भी प्रोस्पेक्टस इशू ना करे। बहुत सारी कंपनी हैं जो शुरू से अपने पैसों से चल रही हैं और खुश हैं, अपने पैसे अपने यारों दोस्तों के पैसे उनको ज़रूरत ही नहीं पड़ती, वो प्रोस्पेक्टस की तरफ नहीं आते। डन। तो थोड़ा सा प्रोस्पेक्टस के बारे में अब देखते हैं। प्रोस्पेक्टस में एक सबसे पहले तकलीफ दह चीज़ है इसकी डेफिनेशन। काफ़ी लंबी चौड़ी बातें हैं, मैं इसको कहता हूँ इसको तीन हिस्सों में डिवाइड कर लें, ये ये दो लाइंस, ये दो लाइंस और ये वाली लाइन। कोई भी डॉक्यूमेंट डिस्क्राइब्ड और इशूड एज प्रोस्पेक्टस, कोई भी डॉक्यूमेंट जिसको कहा जाता है कि प्रोस्पेक्टस है, एंड इंक्लूड एनी डॉक्यूमेंट भी हो सकता है, नोटिस भी हो सकता है, सर्कुलर हो सकता है, material, advertisement, offer for sale document, publication और अदर इन्विटेशन। किसी भी किस्म का कोई कागज़, इश्तिहार, बैनर, फ्लैक्स, फेसबुक का एड, किसी भी किस्म की फॉर्म में जब एक डॉक्यूमेंट आया है जिसका नाम है वो प्रोस्पेक्टस है, या जिसमें इरादा है कि वो प्रोस्पेक्टस है, वो डॉक्यूमेंट कर क्या रहा है?
इनविटेशन।
ऑफरिंग टू पब्लिक और एनी सेक्शन ऑफ पब्लिक, ज़्यादा तो सारी पब्लिक ऑफर कर रहा है या खास इलाके के लोगों को ऑफर कर रहा है, खास तरह के लोगों को, और inviting offer from public for subscription, या लोगों से कह रहा है आओ इनवाइट करो सब्सक्रिप्शन या purchase of securities of company, body corporate और एंटिटी। किसी भी, अ, कंपनी, बॉडी कॉर्पोरेट वगैरह की अगर आप सिक्योरिटीज़ के लिए लोगों को ऑफर दे रहे हैं तो ये क्या है? प्रॉस्पेक्टस। अदर देन ये वो नहीं है, कौन सा? डिपॉजिट्स इनवाइटेड बाय बैंक या सर्टिफिकेट ऑफ इन्वेस्टमेंट या certificate of deposit issued by NBFC, non banking finance company. तो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी हो या बैंक, वो जो लोगों को deposit, certificate of deposit, certificate of investment और इस तरह की जो कर, बातें करते हैं, ये वो चीज़ नहीं है। तो सबसे पहले प्रॉस्पेक्टस में कुछ डॉक्यूमेंट्स का जिक्र करना है, फिर कहना है कि ये लोगों को बुलाएगा सिक्योरिटीज़ के लिए कंपनी, बॉडी कॉर्पोरेट या एंटिटी की, और दिस इज नॉट वो वाला जो किस तरह से है। जब भी डेफिनेशन समझ आती है तो फिर हम समझते हैं शेल्फ प्रॉस्पेक्टस सप्लीमेंट टू प्रॉस्पेक्टस को। Shelf prospectus single offering document है, allowing companies to make multiple offerings. अकेला ऑफरिंग डॉक्यूमेंट है और एक से ज़्यादा दफ़ा लोगों को बुला रहा है। As disclose in offering document, offering document में वो बता रहा है कि इस इस वक्त हम आपको दोबारा दोबारा बुलाएंगे within a prescribe time and subject to prescribe condition. तो एक सिंगल ऑफरिंग डॉक्यूमेंट जो मल्टीपल दफ़ा लोगों को बुला रहा है और बता रहा है कि इस इस टाइम पे इन इन शर्तों में हम आपको साल बाद, डेढ़ साल बाद दोबारा अप्रोच करेंगे। तो पहला वाला जो है इस किस्त का वो शेल्फ हो गया, बाद में आने वाले जितने भी हैं सप्लीमेंट्स होंगे। Supplement to prospectus, supplement to prospectus invite general public for subscription of the securities, उन सिक्योरिटीज की सब्सक्रिप्शन के लिए which were earlier offer to public through shelf prospectus. Shelf prospectus के थ्रू जो अर्लियर ऑफर हुए थे उसको बाद में आप उसका सप्लीमेंट दे रहे हैं। Supplement to prospectus for each offering contain updated disclosure, इसमें अपडेटेड डिस्क्लोजर्स होंगे। डन।
Yes sir.
प्रॉस्पेक्टस का पर्पस क्या है? अगर company large number of person को इशू करना चाह रही है तो, अगर जनरल पब्लिक चाहती है कि कंपनी के अंदर आए तो उनको रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन देना मकसद है, प्रॉस्पेक्टस का यही काम है। टाइमिंग क्या है? प्रॉस्पेक्टस कभी भी टाइम ऑफ लाइफ हो सकता है। कंपनी जो है वो हो सकता है कि शेयर्स अपने बिजनेस शुरू करने से पहले भी इशू कर दे, हो सकता है अभी बिजनेस भी शुरू ना हुआ और आते साथ ही एक भाई बड़े ग्रुप की कंपनी है, हम कहते हैं निशात ग्रुप, निशात ग्रुप की कोई नई कंपनी भी होगी तो सबको पता है अच्छा ग्रुप है, लोग उसमें पहले दिन ही इन्वेस्ट करने को तैयार हो जाएंगे। तो शुरू में भी हो सकता है, बाद में भी हो सकता है, कंपनी फ्यूचर में भी जा सकती है। फिर एक नोट दिया हुआ है कि प्रॉस्पेक्टस परमानेंट डॉक्यूमेंट नहीं है, जैसे मेमोरेंडम, आर्टिकल्स हर वक्त रखना है अपने, अ, वो सारी ज़िंदगी आपके साथ चलेंगे। प्रॉस्पेक्टस एक ख़ास टाइम के लिए आया, मशहूरी की और चला गया, डन। फिर आगे प्रॉस्पेक्टस को, अ, इशुएंस से पहले पहले, अ, जो भी डेट ऑफ पब्लिकेशन आपकी वो वाला दिन या उससे पीछे पीछे आपने रजिस्ट्रार के पास एक कॉपी जमा करानी है। वो, वो खिलाफ वर्जी करेंगे तो आपको जुर्माना वगैरह होगा। जुर्माने पे हम इतना ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे रिवीजन क्लास में। अथॉरिटीज़ नॉर्मली रिक्वायर करती हैं कंपनी से कि वो अरेंज करे, लिखे रिस्क फैक्टर सेपरेटली लोगों को, ताकि लोग इन्वेस्टमेंट करने से पहले अच्छी तरह से ध्यान कर लें कि इस तरह की कंपनी में क्या-क्या खतरे हो सकते हैं, वो इन्वेस्ट करें या ना करें, ताकि वो सोच के काम करें। डन।
प्रोस्पेक्टस की अप्रूवल, हम कहते हैं प्रोस्पेक्टस एसईसीपी से अप्रूव करवाना चाहिए। कम से कम 21 दिन पहले जो भी आपने पब्लिकेशन की डेट है, जिस दिन आप अखबार में पब्लिश करना चाह रहे हैं उससे कम से कम 21 दिन पहले आप उसको अप्रूवल के लिए भेज दें, ताकि उनके पास सफिशिएंट टाइम हो उसे देख के और फिर वो बता सकें कि हाँ भाई ये प्रोस्पेक्टस सही है या नहीं है। एसईसीपी अप्रूव कर देगा अगर उसे लगेगा कि वो सारी चीज़ें रेगुलेशंस और उसके मुताबिक बिल्कुल सही बनी हुई हैं, यानी कि पब्लिक ऑफरिंग रेगुलेशन ने जो तरीका बताया उसके मुताबिक बनी हुई हैं। एक बात याद रहे, प्रोस्पेक्टस का चैप्टर है, सिक्योरिटीज़ एक्ट है इसकी बैक पे, यानी कि बाकी सारे चैप्टर्स में हम कहते हैं कंपनीज एक्ट, लेकिन इस चैप्टर में हम कहेंगे सिक्योरिटीज़ एक्ट। तो अगर पेपर में सवाल आए कि सिक्योरिटीज़ एक्ट के मुताबिक बताएं तो घबराना नहीं है, ये चैप्टर के पीछे जो लॉ है वो सिक्योरिटीज़ एक्ट है, वो कंपनीज एक्ट नहीं है। ये वैलिड होगा साठ दिन तक डेट ऑफ अप्रूवल से। अप्रूव हो गया, एसईसीपी ने अप्रूव कर दिया, अप्रूवल के बाद साठ दिन तक वैलिड है। साठ दिनों के अंदर अंदर आपको क्या करना है, पब्लिश कर लेना है। ये साठ दिन मज़ीद बढ़ सकते हैं, मज़ीद साठ दिन तक अगर आप जो है उसमें फॉर स्पेशल रीज़न उनको वो कर दें। प्रोस्पेक्टस कभी भी इशू पब्लिश या सर्कुलेट नहीं हो सकता एसईसीपी के अप्रूवल के बगैर। सेम शेल्फ प्रोस्पेक्टस पे भी और सेम सप्लीमेंट्री प्रोस्पेक्टस भी है। एसईसीपी फर्दर कंडीशन इंपोज करना चाहे तो इम्पोज कर सकता है। सिर्फ प्रोस्पेक्टस ही नहीं, कोई भी इश्तिहार, कोई भी टेलीकास्ट, ब्रॉडकास्ट, आप फेसबुक पे एक पेज लगा रहे हैं जिसमें लिखा हुआ है आओ कंपनी के शेयर्स ऑफर हो रहे हैं, तो ये भी तो लोगों को बुला रहा है। तो अगर ये इश्तिहार आपने एसईसीपी से अप्रूव किया तो आप दे सकते हैं। दूसरा ऑप्शन ये है कि इश्तिहार के साथ लिखा हो कि ये जो इश्तिहार है इसकी डिटेल प्रोस्पेक्टस में दी हुई है, जो वेबसाइट के इस लिंक पे पड़ा हुआ है या कंपनी के इस ऑफिस में पड़ा हुआ है। तो अगर without prior approval of SECP, no person shall issue, circulate, publish, telecast or broadcast an advertisement other than prospectus. Prospectus के अलावा भी आप बगैर पूछे उनसे कोई और ऐसी चीज़ प्रोस्पेक्टस जैसी पब्लिश वगैरह नहीं करेंगे। सारे अल्फाज हैं, issue, circulate, publish, telecast, broadcast, सारे उन्होंने ऑडियो विजुअल मीन्स कवर कर लिए जो कि पब्लिक ऑफर ऑफ सिक्योरिटीज दे रही है, अनलेस आपको अप्रूवल की ज़रूरत नहीं है। कहाँ ज़रूरत नहीं है? जहाँ प्रोस्पेक्टस हैज़ बीन पब्लिश और advertisement gives an address in Pakistan, जहाँ से वो चीज़ मिल सकती है। इशूअर अगर प्रोस्पेक्टस में दी हुई टर्म्स एंड कंडीशन चेंज करना चाहे तो एसईसीपी को इजाज़त लेके, एसईसीपी से पूछ के, लूप में लेके वो ये वाला काम कर सकती है। और प्रोस्पेक्टस जो एसईसीपी ने अप्रूव किया, अगर उसकी वजह से किसी के साथ धोखा हुआ या उसमें कोई इन्फॉर्मेशन दी हुई थी, एसईसीपी का मकसद है वो अपनी लीगल फॉर्मेलिटी देख रहा है। प्रोस्पेक्टस में अगर कोई किसी वजह से किसी को नुकसान हो गया तो एसईसीपी की कोई जिम्मेदारी नहीं है। कुछ केसेस में आपको अप्रूवल नहीं चाहिए। एक तो स्टेट बैंक, अगर स्टेट बैंक जो है वो आप सिक्योरिटीज ऑफर कर रहा है तो स्टेट बैंक तो ज़्यादा बड़ी अथॉरिटी है, उसको एसईसीपी से इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा कंपनी ने अगर अपने ही चंद लोगों को शेयर इशू कर रही है या प्राइवेटली ऑफर कर रही है तो उसके लिए आपको अप्रूवल की ज़रूरत नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर आप प्राइवेट ऑफर दे रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप सब्सिडरी कंपनी के शेयर जो है वो अपनी अपनी होल्डिंग कंपनी के मेंबर्स को दे रहे हैं, अगर आप एम्प्लॉयज़ को ऑफर दे रहे हैं, आप अपने मेंबर्स या एम्प्लॉयज़ की फैमिलीज़ को शेयर्स दे रहे हैं, या सिक्योरिटीज़ जो है वो बोनस शेयर्स या इस तरह से फॉर्म में, तो बोनस शेयर्स, राइट शेयर्स और इस तरह के जो मामलात हैं उसके लिए आपको अप्रूवल की ज़रूरत नहीं है। डन।
फिर प्रोस्पेक्टस की पब्लिकेशन से रिलेटेड क्या बातें हैं? हम ये कहते हैं प्रोस्पेक्टस जो है वो फुल फ्लेज या एक खास अप्रूव एवरेज फॉर्म, या तो पूरा प्रोस्पेक्टस, या कई दफ़ा आप उन्हें कहते हैं जी प्रोस्पेक्टस बहुत बड़ा है, बाईस तेईस सफ़े का है, अखबार में नहीं आएगा और आ गया तो वो कई करोड़ तो हमें अखबार वालों को देने पड़ जाएंगे, तो आपकी एवरेज फॉर्म भी आपको अलाउ हो जाती है प्रोस्पेक्टस की स्मार्ट फॉर्म। आप प्रोस्पेक्टस कहते हैं ये फुल प्रोस्पेक्टस और ये उसका चार सफ़े की एवरेज फॉर्म है। अगर वो एवरेज फॉर्म अप्रूव हो जाए तो आप वो भी दे सकते हैं अखबार में, और आप फुल फ्लेज अखबार में दे सकते हैं। कम से कम एक उर्दू और एक इंग्लिश डेली न्यूज़पेपर में आपने उसको शाया करना है। वो जो आपके पब्लिक सब्सक्रिप्शन के डेज हैं, कम से कम सात दिन पहले आपने ये वाला काम करना है उनसे, यानी कि आज आप अगर पब्लिश कर रहे हैं प्रोस्पेक्टस तो कम से कम सात दिन बाद सब्सक्रिप्शन होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा तीस दिनों के अंदर होनी चाहिए। तो ऐसा ना हो कि आपने प्रोस्पेक्टस तीन महीने पहले कर दिया और सब्सक्रिप्शन जो है तीन महीने बाद रखी है, ऐसा नहीं है। प्रोस्पेक्टस की डेट और सब्सक्रिप्शन के डेज में ज़्यादा से ज़्यादा फ़र्क होना चाहिए तीस दिन का, और कम से कम सात दिन का। न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ इंपॉर्टेंट है कि वो आपको सिनेरियो दे दें और आप इन तारीखों को कवर करें। प्रोस्पेक्टस की सफिशिएंट कॉपीज रजिस्टर ऑफिस पर रखेंगे, स्टॉक एक्सचेंजेस पर रखेंगे, बैंकर के इशू पे रखेंगे, शेयर रजिस्ट्रार के पास रखेंगे, बैलेटर के पास रखेंगे, और अगर कोई क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है जो कंपनियों के बारे में उनकी रेटिंग करती है कि अच्छी है या नहीं, उसके पास रखेंगे। प्रोस्पेक्टस और सब्सक्रिप्शन फॉर्म जो है वो कंपनी की वेबसाइट पे मौजूद होगा और वो वहाँ तब तक रहेगा जब तक सब्सक्रिप्शंस ख़त्म नहीं हो जाते। तो लोग वेबसाइट से डाउनलोड करना चाहें तो वहाँ से भी डाउनलोड कर सकें। डन। फिर आगे रिवायती बातें, एक्सपर्ट वगैरह। एक्सपर्ट से मुराद कोई भी banker, adviser, engineer, valuer, accountant, lawyer, कोई भी अपनी फील्ड का एक्सपर्ट जिसका प्रोफेशन उसको इजाज़त देता है कि तुम स्टेटमेंट दे सकते हो, तुम किसी चीज़ को वेरीफाई कर सकते हो। तो प्रोस्पेक्टस में आपने कहा हमारी 500 करोड़ की बिल्डिंग्स हैं। प्रोस्पेक्टस में आपने कहा जी हमारी जो है वो सत्तर मिलियन का जो है वो हमारी लैंड है। आपने कह दिया जी हमारे तीस मिलियन के लीगल केसेस हैं। आपने कह दिया कि हमारे प्रॉफिट्स जो है वो इतने करोड़ के हैं। तो इन सारी चीज़ों पे एक्सपर्ट की ज़रूरत पड़ेगी, ऑडिटर की ज़रूरत पड़ सकती है, बैंकर की ज़रूरत पड़ सकती है, ज़मीनों के एक्सपर्ट की ज़रूरत पड़ सकती है, वैल्यूअर की ज़रूरत पड़ सकती है। तो प्रोस्पेक्टस में अगर कोई टेक्निकल चीज़ है और आप किसी एक्सपर्ट के पास जा रहे हैं तो एक्सपर्ट की बात यह है कि वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, उसका कंपनी की मैनेजमेंट या इंतजामिया से ताल्लुक नहीं होना चाहिए, ना ही कंपनी के बनाने वाले वो जो प्रमोटर्स थे उनमें से कोई वो हो, वो यार दोस्त भी वो भी बीच में नहीं आ सकते। फिर आपने इससे जब स्टेटमेंट लेनी है या आपने प्रोस्पेक्टस में लिखना है कि ये चीज़ हमें एक्सपर्ट ने वेरीफाई करके दी है, तो एक्सपर्ट से पहले रजामंदी ले लेनी है, क्या वो राज़ी है आपके इस जुमले पे। यानी एक्सपर्ट आपको रिपोर्ट देगा, वो रिपोर्ट आप प्रोस्पेक्टस के साथ लगाएंगे, साथ में एक जुमला लिखेंगे, आप कहेंगे कि ये एक्सपर्ट ने ये रिपोर्ट दी और एक्सपर्ट ने अभी तक अपनी कॉन्सेंट विड्रॉ नहीं की। तो हम कहते हैं कि अगर कोई भी स्टेटमेंट है जिसमें हमें लगता है कि ये एक्सपर्ट की तरफ से आ रही है, तो एक्सपर्ट ने अपनी कॉन्सेंट दी हो और यहाँ पे प्रोस्पेक्टस में एक स्टेटमेंट आ रही हो कि उसने कॉन्सेंट दी है और ये लिखा हुआ हो कि उसने अभी तक विड्रॉ नहीं की अपनी कॉन्सेंट।
देन हमने कहा था कि आपने इसमें झूठ नहीं बोलना, झूठ बोलेंगे तो क्रिमिनल सिविल दोनों तरह की लाइबिलिटी है। क्रिमिनल लाइबिलिटी का मतलब आप झूठ बोलेंगे तो अगर किसी बंदे ने झूठ बोला, ऑफरर ने, इशूअर ने, किसी दोस्त ने, किसी सपोर्ट करने वाले ने, किसी एक्सपर्ट ने, किसी किसी भी कनेक्टेड पर्सन ने अगर कोई झूठ बोला तो ये एक ऑफेंस है और सिक्योरिटीज़ एक्ट के मुताबिक जो है इस बंदे को फ़ाइन वगैरह होगा जिसने सिक्योरिटीज़ एक्ट के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो नहीं किया। तो गवर्नमेंट इसके ऊपर क्रिमिनल लाइबिलिटी आपको करेगी, वो कहेगी आप मुजरिम हैं, आपने पूरे पाकिस्तान से झूठ बोला है। क्या सज़ा देंगे हमारे सिलेबस में नहीं है, पचास मिलियन तक जाती है, पचास मिलियन, पाँच करोड़।
पचास मिलियन।
और उसके अलावा कुछ और बातें भी हैं, सिविल लाइबिलिटी भी है। एक बंदा कहता है मैंने पच्चीस करोड़ इन्वेस्ट कर दिया, क्यों इन्वेस्ट किया? प्रोस्पेक्टस की बेस पे। प्रोस्पेक्टस में आपने कहा था हमारी कंपनी का ये वाला प्रोजेक्ट है, पता लगा झूठ बोला था, तो जिसने झूठ बोला था उसको पर्सनली लायबल भी कर सकता है कंपनसेशन के लिए। तो क्रिमिनल लाइबिलिटी तो है, गवर्नमेंट तो सज़ा देगी ही देगी। अगर किसी कोई बंदा साबित कर देता है कि प्रोस्पेक्टस में एक झूठ था, नंबर वन, नंबर टू झूठ की वजह से उसे नुकसान हो गया, तो जिस बंदे ने झूठ बोला था वो उसको पर्सनली अदालत में ले जाके उसे कंपनसेशन डैमेजेस डिमांड कर सकता है। डन। फिर एक कॉन्सेप्ट आता है इस चैप्टर में, कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस। ये जो प्राइवेट कंपनी है ना, ये तो जब मर्जी अपना काम शुरू कर लें, इन पे कोई पाबंदी नहीं होती, थोड़ी सी है, ज़्यादा पब्लिक इन्वॉल्व नहीं होती, ज़्यादा मसलों मसाइल नहीं होते। लेकिन जो पब्लिक कंपनी है ना, इनको टेंशन होती है। फिर वो कंपनी है जिनका शेयर कैपिटल होता है, गारंटी लिमिटेड शेयर कैपिटल वाली, ये अपना काम ऐसे नहीं शुरू कर सकती, इनको कुछ शराइत पूरी करनी होती हैं, वो शर्तें पूरी हो जाएं फिर उनको certificate of commencement of business मिलता है। यानी प्राइवेट कंपनी को एक सर्टिफिकेट मिलता है, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, वो काम शुरू कर देती है, वो बोरोइंग भी कर सकती है, वो काम भी शुरू कर सकती है। लेकिन बाकी कंपनियों को, यानी कि पब्लिक और उससे आगे की कंपनियों को, ना वो बोरोइंग कर सकती हैं ना वो काम शुरू कर सकती हैं जब तक वो एक सर्टिफिकेट एक्स्ट्रा ना ले लें। ये सर्टिफिकेट होता है certificate of commencement of business, business start करने का certificate. Certificate of commencement of business कैसे मिलेगा? अगर आप कह दें कि हमने शुरू वाले सारे प्रोसेसेस पूरे कर लिए हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपने इस आवाम को बुलाया था तो हम कहें जो डायरेक्टर्स थे उन्होंने अपने पैसे पूरे हमें जमा करा दिए हैं, हमारे पास जो लोगों के पैसे वाजिब अदा थे वो हमने उनको वापस कर दिए हैं, हमारी एक मिनिमम सब्सक्रिप्शन हमने डिफाइन की थी कि कम अज़ कम इतनी आनी चाहिए, वो हमारे पास आ गई है, हमारा जो है वो हमने जो प्रोस्पेक्टस था या प्रोस्पेक्टस की जगह कोई और स्टेटमेंट हमें जमा करानी पड़ गई, कई दफ़ा आपको कुछ और स्टेटमेंट भी जमा करानी पड़ जाती है, उसको देखेंगे वो क्यों होता है, तो हमने वो स्टेटमेंट भी जमा करा दी है। फिर उन्होंने डिक्लेरेशन दे दी हो कि तमाम रूल्स रेगुलेशन हमारे फुलफिल हो गए हैं। अगर ये पांच शर्तें पूरी हो जाएं तो आपको certificate of commencement of business मिल जाता है। Certificate of commencement of business छठी शर्त है। अगर आपसे कोई पूछे कंपनी बिजनेस कब शुरू कर सकती है, पब्लिक कंपनी, आप कहें जब ये छह शर्तें पूरी हो जाएं, ऊपर वाली पांच बताई और एंड पे कहा अगर उसे सर्टिफिकेट भी मिल जाए। और अगर सवाल यह है कि बताओ certificate of commencement of business कैसे मिलता है, तो फिर आपने छह नहीं बतानी, पांच बतानी है।
पांच कौन सी हैं? डायरेक्टर्स के पैसे आ गए हैं सारे के सारे, मिनिमम सब्सक्रिप्शन पूरी हो गई है, पैसे वापस करने वाले वापस हो गए हैं, प्रोस्पेक्टस या statement in lieu of prospectus SILOP वो हमने जमा करा दी है, और डिक्लेरेशन वगैरह दे दी है कि सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस फुलफिल हुए हैं।
वही वाला मिनिमम सब्सक्रिप्शन
अगर आपको कमेंसमेंट सर्टिफिकेट नहीं मिला और आपने कोई कॉन्ट्रैक्ट वगैरह किया है तो जितने भी कॉन्ट्रैक्ट है वो टेंटेटिव हैं, वो बाइंडिंग नहीं है। वो बाइंडिंग कब होंगे?
जब कमेंसमेंट हो
जब कमेंसमेंट सर्टिफिकेट मिलेगा। लें जी, प्राइवेट कंपनी और guarantee limited not having share capital can commence their business and exercise all borrowing power after incorporation. Incorporate हुए तो प्राइवेट कंपनी और guarantee limited not having share capital वो तो फौरन से काम शुरू कर दें, लेकिन बाकी कंपनियां यानी कि पब्लिक कंपनियां और guarantee limited having share capital वो तब तक बिजनेस शुरू नहीं कर सकते जब तक छह शर्तें पूरी ना हो जाएं। Shares in cash minimum subscription कम से कम आ गई हो, तमाम डायरेक्टर्स ने कंपनी को फुल अमाउंट कैश में दे दी हुई हो जो उनके ज़िम्मे थी, किसी भी बंदे की पैसे लाइबल नहीं है वापस करने के लिए, आपने एक डिक्लेरेशन चीफ एग्जीक्यूटिव वगैरह की तरफ से जमा करा दी है कि हमने रूल्स फॉलो किए हैं और कंपनी ने प्रोस्पेक्टस या स्टेटमेंट लियो प्रोस्पेक्टस जमा करा दी है और then registrar ने कंपनी को सर्टिफिकेट इशू कर दिया। रजिस्ट्रार एक दफ़ा देखेगा और सारी चीज़ें देखने के बाद आपको इशू कर देगा। ये सर्टिफिकेट कंक्लूसिव एविडेंस है कि कंपनी को इजाज़त मिल गई। इस डेट से पीछे पीछे के कॉन्ट्रैक्ट प्रोविजनल और इसके बाद जो है वो अगर एक प्राइवेट कंपनी पब्लिक में कन्वर्ट हो तो उसने इस सेक्शन को फॉलो नहीं करना, वो तो प्राइवेट कंपनी थी। ये एक सेक्शन उन कंपनियों के लिए जो शुरू से ही पब्लिक कंपनी है। अब यहाँ दो नई बातें नजर आई, मिनिमम सब्सक्रिप्शन और statement in lieu of prospectus. तो किताब में मिनिमम सब्सक्रिप्शन के बारे में बताती है कि कई दफ़ा आप अपने मेमोरेंडम आर्टिकल में एक डिफाइन कर देते हैं अमाउंट कि हमारी मिनिमम सब्सक्रिप्शन होगी इतने इतने लाख, जो आपने वो अमाउंट डिफाइन कर दी फिर वो होगी। और अगर आप कोई अमाउंट डिफाइन ना करें तो जितना पैसा आपके पास कैश में आया है वही मिनिमम सब्सक्रिप्शन है।
वही मिनिमम
डेफिनेशन थोड़ी सी ट्रिकी है। Amount if any fixed by memorandum article upon which director may proceed to allotment, यहां तक तो बात सही है। इफ नो अमाउंट फिक्स, अब आगे थोड़ा टेढ़ा करके लिखा हुआ है, the whole amount of share capital other than that to be issued not for cash is minimum subscription. वो तमाम शेयर कैपिटल की अमाउंट अदर देन वो वाला जो कैश पे नहीं इशू होना, जो कैश पे इशू नहीं होना वो वाला नहीं, तो कौन सा वाला जो कैश पे इशू होना है।
जो इशू हो
तो ये सीधा जुमला लिख सकते थे, whole amount of share capital that is to be received in cash, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, other than that to be issued not for cash, जो नॉट फॉर कैश हो वो हो नहीं सकता, वो नहीं। तो ये बात समझ आई। साइलॉप कब जमा कराएंगे, वो कौन सी सिचुएशन है जहां प्रोस्पेक्टस देंगे और कौन सी जगह पे आप statement in lieu of, in lieu of का मतलब होता है की जगह।
अगर आप जनरल पब्लिक को बुला रहे हैं, कंपनी जनरल पब्लिक को बुला रहे हैं या कंपनी लिस्टेड है, आप प्रोस्पेक्टस देंगे। अगर आप जनरल पब्लिक को नहीं बुला रहे, आप अपने ही चंद यार दोस्तों वगैरह को शेयर्स वगैरह इशू कर रहे हैं, तो फिर स्टेटमेंट लियो प्रोस्पेक्टस।
स्टेटमेंट
आपने प्रोस्पेक्टस इशू किया था लेकिन आपने कहा था प्रोस्पेक्टस इशू करें, हम लिस्ट करवा रहे हैं, और आपको लिस्टिंग नहीं मिली, तो फिर सारे पैसे वापस कर दें जो लोगों से लिए थे लिस्टिंग के लिए और जमा करा दें साल ऑफ।
नहीं साइलो
तो इसका मतलब है लिस्टेड कंपनी प्रोस्पेक्टस जमा कराएगी, वो कंपनी जो पब्लिक ऑफर कर रही है और लिस्ट होने की ख्वाहिश रखती है वो प्रोस्पेक्टस बनाएगी, लेकिन अगर उसकी अप्रूवल ना हुई तो साइल ऑफ जमा कराएगी।
और प्राइवेट तो साइलो
और वो कंपनी जो पब्लिक ऑफर नहीं कर रही, आपस में ही बंदर बांट कर रही है, वो साइल ऑफ जमा कराएगी।
यस
डन। तो ये हम लोगों ने दो मासूम मासूम से प्रोस्पेक्टस का ज़रा छोटा चैप्टर था और दूसरा थोड़ा बड़ा था लेकिन उसमें बातें सीधी सी थी, तो ये हम लोगों ने कवर किया। तो इंशाअल्लाह ताला कल कहानी को यहीं से आगे बढ़ाते हैं। कल हमारा टारगेट मोस्ट प्रॉब्ली चैप्टर टेन और सेवन है, लेकिन कल
राइट
कल फ्राइडे है। अब
वन फोर्टी
नहीं, अब अगेन वही बात है कि क्योंकि आगे भी क्लासेस चल रही हैं, स्केड्यूल बनाते हुए तो हम इतने जोश में थे कि बस बनाते चले गए और ऊपर तक फाइनल की क्लासें भी चल रही थी, तो छः बजे के आगे भी टाइम नहीं था। लेकिन इस वक्त एग्जैक्टली कल मेरी शाम में फाइनल की क्लास नहीं है, तो छः बजे आप लोग ज़िंदगियों में क्या कर रहे हैं?
फ्री कुछ भी
अच्छा, आपको टाइम भी मिल जाएगा, शाम तक ये रिवाइज़ करने का टाइम मिल जाएगा। तो सिर्फ कल फ्राइडे की वजह से फिर हम छः बजे कर लेते हैं।
जी सर।
चलो जब छः बजे आएंगे तो आपको लोग भी नज़र आएंगे। असल में कंपनी लॉ के बच्चे तो वैसे ही कब से पढ़ के ठंडे होके बैठे हुए हैं। फिर मैं पीछे भी उधर दूसरे कॉलेज में भी रिवीजन करा के आया था, तो आप उस टाइम पे आएंगे तो आपको नज़र भी आएंगे कि लोग ये सर रिवीजन क्लास में लोग भी आते हैं। ये आप लोग तो थोड़े थोड़े से आ गए, तो वो ऑडिट में कमरा भरा हुआ होता है, बड़ा मज़ा आ रहा होता है। तो ऑडिट की क्लास हमारी छः बजे तकरीबन ख़त्म होती है, तो उसी के आसपास मगरिब का वो है, तो आप छः दस अपने जहन में रख लें, छः दस पे शुरू करते हैं।
दस पी एम।
तो कल हम इस टाइम पे नहीं, छः दस पे क्लास कर लेंगे इंशाल्लाह। सिर्फ ये कल की एडजस्टमेंट है, वो जुम्मा है और वो बाकी पूरा दिन इतना बुरी तरह से पैक हुआ हुआ है, और शायद आप लोगों को थोड़ा हौसला ही हो जाए, थोड़ा टाइम मिल जाए, और एक दिन तो मेरे ख्याल में आप कष्ट उठा लेंगे।
ओके।
ठीक है जी, तो इंशाल्लाह ताला मिलते हैं।